Hello guys, what's up? I hope all of you are doing fine. This is your NV sir and आज से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले which is continuity. ठीक है, तो continuity का लेक्चर नंबर वन है एंड uh, आज पहली क्लास है, तो I welcome you all to Unacademy JEE channel. And definitely ये जो चैप्टर है काफ़ी आसान सा चैप्टर है। अगर आपने लिमिट्स पढ़ लिया है, अच्छे से पढ़ लिया है, सारे लेक्चर्स आपने देख लिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कर लिए, तो ये continuity और डिफरेंशिएबिलिटी बहुत जल्दी हम खत्म कर लेंगे, है ना। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, छोटे छोटे से चैप्टर्स है एंड डेफिनेटली मतलब इसका जो वेटेज है वो भी काफ़ी हाई है। ठीक है, लिमिट्स, continuity एंड डिफरेंशिएबिलिटी आप यहाँ पे एक लाइन से ही पढ़ सकते हो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है, कैलकुलस का इंटीग्रल पार्ट है। continuity और डिफरेंशिएबिलिटी के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे काफ़ी सारे दिख जाएंगे jee main और jee advanced में। तो डेफिनेटली स्टार्ट करते हैं आज का chapter which is continuity. Lecture number one में आपका स्वागत है। And continuity at a point, दो टॉपिक की बात करने वाले आज के लेक्चर में। First is continuity at a point and दूसरा कि भाई रीजंस फॉर डिसकंटिन्यूटी क्या होता है। ये डिसकंटिन्यूटी अगर आती है तो आखिर क्यों आती है, है ना। तो ये सब निकालेंगे हम आ, कि कैसे कैसे होता है, कंटिन्यूअस फंक्शन किसको बोलते हैं, कौन से होते हैं डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। तो ये सारी चीज़ें आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। बट बिफोर we start एक बार बता दो, यस uh, क्या हाल चाल है सबके? बढ़िया, यस, लव you sir, अरे थैंक यू सो मच। चलो भाई स्टार्ट करें, है ना। Let's start the lecture and definitely यार अपना लेक्चर वन है, नया चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है, तो आप अभी से भी अगर आप रेगुलर हो गए तो भी definitely I can guarantee you कि काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, कैलकुलस में आपकी एक पकड़ बनेगी। एंड डेफिनेटली यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसको आप ग्राफ की मदद से भी समझ सकते हो। ठीक है, तो हम ज़्यादा फोकस करते हैं ऑन the graph and बहुत सारे मतलब आपको शॉर्टकट्स वगैरह भी मैं बताऊंगा इन एनवी स्टाइल। ठीक है, तो डेफिनेटली आप सारे लेक्चर्स को फॉलो करना एंड अगर आपको लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो आप इसको शेयर भी कर सकते हो with the hashtag of JEE live daily. आप मुझे टैग भी कर सकते हो at the rate Vora one three one zero, this is my I D. And I think सभी बच्चों को यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए अगर आप यहाँ पे सारे के सारे लेक्चर्स रेगुलर बेसिस पे फॉलो करना चाहते हो। लास्ट में हम इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, जेपीपीज भी करेंगे, है ना। पूरा चैप्टर एडवांस लेवल तक बहुत ही डिटेल में हम कवर करने वाले, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी हिट कर देना ताकि हर रोज साढ़े चार बजे हमारी मैथ्स की क्लास होती है, इसमें आपको रेगुलर हो जाना है। ठीक है, तो अभी से लेके जब तक ये इस पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं हो जाता आपको डेफिनेटली यहाँ पे चैनल पर रेगुलर लेना है। And consistency is the key. I think मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी समझाया था कि जितना कंसिस्टेंसी के साथ आप करते जाओगे करते जाओगे करते जाओगे उतना आपके यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो है वो चमकते जाएंगे एंड आपको यहाँ पे धीरे धीरे कॉन्फिडेंस भी आएगा। ठीक है, तो डेफिनेटली आप सारे लेक्चर्स को फॉलो करते रहना। उसके साथ साथ हम यहाँ पे स्पेशल क्लासेस में बहुत सारे प्रैक्टिस सेशंस करते रहते हैं, तो unacademy पे मेरी जो प्रोफाइल है उसको आप फॉलो कर सकते हो। अगर आपने यहाँ पे फॉलो करके रखा है तो बहुत सारे प्रैक्टिस सेशंस हम यहाँ पे स्पेशल क्लासेस में करते रहते हैं। अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो आप स्पेशल क्लासेस को अटेंड करना स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जितनी भी स्पेशल क्लासेस होती है it is completely free.
आपको कुछ पे करने की जरूरत नहीं है, बस आप NVLIVE code use करके जितनी भी स्पेशल क्लासेस होती है सबको अनलॉक कर सकते हो। इनफैक्ट अगर आप किसी और टीचर की भी स्पेशल क्लास देखना चाहते हो तो भी आप सेम कोड यूज करके उसको भी अनलॉक कर सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेटली किसी भी स्पेशल क्लास को आप अनलॉक कर सकते हो by using the code NVLIVE। उसके अलावा अगर आपने लिमिट्स के लेक्चर्स मिस कर दिए हैं या हमने जो बाकी चैप्टर्स यहाँ पे अभी तक कवर कर लिए उसके लेक्चर्स आपने मिस कर दिए तो डेफिनेटली आप ये जो लिंक है live daily dot me slash JEE इसको अपने ब्राउजर में टाइप कर सकते हो। यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में सारे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। अगर पर्टिकुलरली आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लेक्चर्स देखने तो आप यहाँ पे चले जाना, यहाँ पे सारे के सारे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के भी, ठीक है। तो डेफिनेटली आप यहाँ पे सारे के सारे लेक्चर्स को देख सकते हो, इवन प्रैक्टिस भी कर सकते हो क्वेश्चंस की, जेपीपी के सेशंस होते हैं आपके, प्लस यहाँ पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के भी सेशन हमने स्टार्ट कर दिए, तो डेफिनेटली आप उसको भी देख सकते हो, ठीक है। एंड अगर कोई भी बच्चा Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आना चाहता है तो आप, आपको मैं फटाफट से बता देता हूँ, ठीक है। If you are joining Unacademy subscription तो यहाँ पे आपकी प्रॉपर लाइव क्लासेस होती है, सारी की सारी लाइव क्लासेस होती है, आपको ऑल इंडिया लेवल की टेस्ट सीरीज मिलती है, आपके होमवर्क्स होते हैं रेगुलर बेसिस पे, होमवर्क्स को फिर हम डिस्कस भी करते हैं, डीपीपी सेशंस आपके होते हैं, ठीक है। प्लस आपको यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सेस मिलेगा। सबसे अच्छी बात ही यही है कि whenever you are joining Unacademy subscription platform तो यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स आर देयर. यहाँ पे कोटा वाले एजुकेटर्स भी आपको दिख जाएंगे, top authors of the country, ये जितनी भी बुक्स है उनके authors they are also teaching you live on this particular platform. तो आप यहाँ पे मल्टीपल टीचर्स को फॉलो कर सकते हो, मल्टीपल बैचेस में एनरोल कर सकते हो, मल्टीपल टीचर्स का के जो notes है का उनका जो कंटेंट है उसको भी आप एक्सेस कर सकते हो। एंड डेफिनेटली आप आपकी यहाँ पे jee main और jee advanced की तैयारी बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगी। अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में हो तो डेफिनेटली I will recommend कि आप हमारे जो बैच चल रहे हो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, है ना। इलेवेंथ का भी बैच चल रहा है, ट्वेल्थ का भी बैच चल रहा है, डेफिनेटली आप उसमें अगर ज्वाइन करोगे तो इलेवन ट्वेल्थ दोनों जो ग्रेड्स है उनके पूरा सिलेबस हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं डिटेल में, ठीक है। तो डेफिनेटली अगर आप बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ पढ़ना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस भी करना चाहते हो तो Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे हम फुल डिटेल में सब कुछ कवर करेंगे, ठीक है। एंड ऑल्सो अगर रिजल्ट्स की बात करें तो Unacademy को आपने पता ही, आपको पता ही कि Unacademy ने one of the best result produce किया था, है ना, one of the highest hundred percentiler and 99.9 plus वाले भी आपको यहाँ पे काफी सारे बच्चे दिख जाएंगे, ठीक है। तो जो भी बच्चे Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आना चाहते हैं आप यहाँ पे एक साल दो साल के सब्सक्रिप्शन प्लान कर सकते हो। इन केस अगर आप लेट हो जाते हो तो दूसरे ऑप्शन भी यहाँ पे आपको नीचे दिख जाएंगे। आप डेफिनेटली यहाँ पे NVLIVE code use कर लेना। जैसे ही आप इस कोड को यूज करोगे आपको यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिल जाता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का lecture with that basic information. I hope that is clear. And lecture number one है अपना, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो continuity का बेसिक डेफिनेशन होता है एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एकदम बेसिक से स्टार्ट करके एकदम एडवांस लेवल तक सब कुछ लेके जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप ये समझो कि भाई बेसिक डेफिनेशन होता क्या है।
अगर एकदम सिंपल टर्म्स में समझना है, है ना, जो कॉमन मैन की जो लैंग्वेज होती है उसमें अगर मैं आपको समझाऊंगा एकदम लेमन डेफिनेशन में आप समझना चाहते हो कि भाई कंटिन्यूअस फंक्शन का क्या मतलब होता है। अगर एक फंक्शन है एफ एक्स जो कि कंटिन्यूअस है, तो कंटिन्यूअस का सिंपल मतलब ये होता है कि अगर कोई भी फंक्शन है, है ना, दुनिया का कोई भी फंक्शन है जिसका ग्राफ आप बना सकते हो विदाउट लिफ्टिंग पेन, तो वो जो फंक्शन होगा उसको हम बोलेंगे कंटिन्यूअस फंक्शन। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपके पास एक फंक्शन है और उसका ग्राफ आपने ऐसा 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 कुछ बना दिया, ठीक है, ये पर्टिकुलर जो फंक्शन है क्या ये कंटिन्यूअस है? Yes, definitely it is continuous. अगर किसी भी फंक्शन का ग्राफ आप ड्रॉ कर सकते हो विदाउट लिफ्टिंग पेन, तो उसको हम बोलेंगे कंटिन्यूअस फंक्शन। बस इतना ही है, इसमें और कुछ ज्यादा है ही नहीं। तो काफी सिंपल सा चैप्टर है, ठीक है। और मान लो इसी में कहीं पे ब्रेक आ गया, तो अगर मान लो ऐसा ग्राफ आप बना रहे थे और बनाते बनाते आपको पेन उठाना पड़ गया, है ना, let's say graph is something like this, तो ये ग्राफ है, तो बीच में ये जो फंक्शन है ये डिसकंटिन्यूअस हो गया। अगर बीच में आपको पेन उठाना पड़ गया, इसका सिंपल मतलब है कि वहां पे उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, है ना, ये वाला जो पॉइंट है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, ये मान लो x इक्वल टू ए है, तो ये x equal to a point पे ये फंक्शन क्या हो जाएगा, x equal to a point पे ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, ठीक है। तो Continuity का सिंपल मतलब है कि अगर कोई भी फंक्शन है, आप बस फंक्शन होना चाहिए, है ना, फंक्शन होना चाहिए। अब ऐसा मत करना कि सर आ, हमने अगर मान लो ऐसा एक ग्राफ ड्रॉ कर दिया, मान लो आपने जलेबी ड्रॉ कर दी कि सर बहुत भूख लगी है, आपने ऐसा ग्राफ ड्रॉ कर दिया, ये जलेबी, तो जलेबी जो है क्या ये कंटिन्यूअस फंक्शन है? आप बोलोगे इसका ग्राफ हमने बनाया सर, जलेबी होती है मस्त, हमने इसका ग्राफ बनाया, इसमें तो कोई पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, तो सर आपकी डेफिनेशन के हिसाब से तो ये जो जलेबी है ये कंटिन्यूअस फंक्शन होनी चाहिए, बट ये तो फंक्शन ही नहीं है ना। हमने पढ़ा था ना फर्स्ट चैप्टर में, आपको यहाँ पे करना पड़ेगा वर्टिकल लाइन टेस्ट। अगर आप एक वर्टिकल लाइन बनाओगे, याद है वर्टिकल लाइन टेस्ट, क्या ये फंक्शन है? ये जलेबी जो है <laughs> जलेबी तो फंक्शन ही नहीं है, तो कंटिन्यूअस फंक्शन तो दूर की बात है, ये तो पहले फंक्शन ही नहीं है, समझ गए ना। अगर कोई बना देगा सर्कल, मान लो किसी ने ऐसा सर्कल या एलिप्स या ऐसा डायग्राम बना दिया है ना, तो इवन मान लो आप सर्कल भी बना देते हो, let's say something like this, तो इसमें भी पेन उठाने की जरूरत पड़ी क्या? यहाँ पे भी पेन उठाने की जरूरत नहीं है, बट ये तो फंक्शन ही नहीं है ना, तो इसको हम कंटिन्यूअस फंक्शन में कैसे गिन सकते हैं? तो ये सब कंटिन्यूअस फंक्शन नहीं है, इनफैक्ट ये फंक्शन ही नहीं है, समझ गए ना। तो वर्टिकल लाइन टेस्ट होता है बस, तो आप ये इंश्योर करना कि भाई फंक्शन होना चाहिए, फंक्शन होना चाहिए एंड फिर आप उसका ग्राफ बना सकते हो विदाउट लिफ्टिंग पेन। तो अगर कोई भी फंक्शन है जिसका ग्राफ आप बना सकते हो विदाउट लिफ्टिंग पेन, तो उसको हम बोलेंगे कंटिन्यूअस फंक्शन। तो ये जलेबी जो है ये जलेबी जो है ये फंक्शन नहीं है। वर्टिकल लाइन टेस्ट अगर आप यहाँ पे, हाँ, जलेबी समोसा ये जितने भी चीज़ें हैं ये सब फंक्शन नहीं है, ठीक है ना। तो समझ गया, मतलब ओवरऑल खाने पीने की चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर दो यार तुम लोग। <laughs> ठीक है, तो ये सब फंक्शन नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तो किसी भी फंक्शन का ग्राफ अगर आप बना सकते हो विदाउट लिफ्टिंग पेन तो उसको हम बोलेंगे कंटिन्यूअस फंक्शन। अब इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या है, ये तो बच्चों वाली डेफिनेशन होगी ना एकदम, अगर किसी छोटे बच्चे को समझाना होगा तो ऐसे समझाएंगे, बट इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या है? तो मैथमेटिकल डेफिनेशन ये है कि अगर कोई भी फंक्शन है उसमें आपको चेक करना है continuity at a point, like एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे डेफिनेशन पढ़ेंगे कि अगर एक पॉइंट पे चेक करना है, है ना, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर आपको चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है, तो आप कैसे चेक करोगे? तो सबसे पहले आप निकालोगे लिमिट ऑफ द फंक्शन। आप लिमिट ऑफ द फंक्शन निकालो, आप वैल्यू ऑफ द फंक्शन निकालो। Limit of the function exist करनी चाहिए, ये जो आपका एफ ऑफ ए है ये भी आपका डिफाइंड होना चाहिए, और दोनों का वैल्यू इक्वल और फाइनाइट होना चाहिए। If both of them are equal and finite, then only we can say that this particular function will be continuous at that particular point. उस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। तो इन शॉर्ट यहाँ पे आपकी जो लिमिट है फंक्शन की वो एग्जिस्ट करनी चाहिए, फंक्शन आपका डिफाइंड होना चाहिए और दोनों का वैल्यू इक्वल और फाइनाइट भी होना चाहिए, ठीक है। Both of them must be equal and both of them must be finite also. तो अगर कोई भी जैसे एग्जांपल से देखते हैं, ठीक है, इसमें ग्राफिकली देख लेते हैं। जैसे मान लो ये वाला ग्राफ है, है ना, आप इस वाले एग्जांपल को कंसिडर करो। यहाँ पे आप मुझे बताओ कि at x equal to three, at x equal to three आप चेक करो कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं। तो कैसे चेक करोगे? सबसे पहले हम लिमिट की बात करेंगे, और अगर हम लिमिट की बात करें तो लिमिट कैसे हम चेक करेंगे कि लिमिट एग्जिस्ट करता है कि नहीं, ये आप चेक कैसे करोगे? अगर आपको चेक करना है कि लिमिट एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा तो उसके लिए एल एच एल और आर एच एल निकालना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे देखो कि एल एच एल का वैल्यू कितना है, यहाँ पे आप निकालो एफ ऑफ थ्री माइनस निकालो, एफ ऑफ थ्री प्लस निकालो और एफ ऑफ थ्री भी निकाल दो, ठीक है। ये क्या है? ये एल एच एल है, this is nothing but this is L H L, this is nothing but this is right hand limit, है ना, left hand limit, right hand limit, and इसको हम बोलते हैं वैल्यू ऑफ द फंक्शन। इसको हम क्या बोलते हैं? This is the value of the function at x equal to three. तो इन तीनों का वैल्यू कितना आएगा आप ग्राफिकली देखो, है ना। तो अगर मैं थ्री प्लस पे देखूंगा तो थ्री प्लस पे जो फंक्शन का वैल्यू है, थ्री प्लस मतलब थ्री से थोड़ा सा आगे, बहुत ज्यादा आगे आपको जाना नहीं है, थ्री से थोड़ा सा आगे, अगर आप थोड़ा सा आगे जाओगे तो यहाँ पे जो फंक्शन का अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आ रहा है तो ये वैल्यू तो फोर आ रहा है। अगर आप थ्री से थोड़ा पीछे जाओगे तो यहाँ पे थ्री माइनस है ना, एफ ऑफ थ्री माइनस, तो थ्री से अगर आप थोड़ा सा पीछे जाओगे तो वहां पे फंक्शन का वैल्यू कितना आएगा, है ना, थ्री से थोड़ा सा कम, तो वहां पे जो फंक्शन का वैल्यू आ रहा है वो भी कितना आ रहा है, वो भी अप्रोक्सीमेटली फोर आ रहा है। तो क्या हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि लिमिट एग्जिस्ट करती है?
आप थ्री प्लस पे देखो, फंक्शन का वैल्यू थ्री प्लस पे वो भी फोर है, फंक्शन का वैल्यू थ्री माइनस पे वो भी फोर है, तो L H L is equal to R H L, तो लिमिट आपकी एग्जिस्ट करेगी, है ना। ग्राफिकली आप देख लो लिमिट एग्जिस्ट करती है। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन कितना है, अगर मैं आपसे पूछूंगा at x exactly equal to three, तो एग्जैक्टली थ्री पे आप देखो, एग्जैक्टली थ्री पे देखोगे तो फंक्शन का वैल्यू कितना है, एग्जैक्टली थ्री पे फंक्शन का वैल्यू फोर है, तो यहां पे भी फोर है, तो फंक्शन भी डिफाइंड है, इन तीनों का वैल्यू इक्वल है। अगर इन तीनों का वैल्यू इक्वल है तो हम बोल सकते हैं कि ये जो फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है। लेकिन कहां पे कंटिन्यूअस तो है, लेकिन हमने केवल एक ही पॉइंट पे चेक किया है। So this function is continuous, this function is continuous at x equal to three. चमक गया। और वैसे भी आपको दिख रहा है, अगर आप छोटे बच्चों वाली डेफिनेशन यूज करोगे तो x इक्वल टू थ्री पे पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? अगर आप चेक करोगे तो x इक्वल टू थ्री पे आप चेक करो, पेन उठाने की जरूरत है क्या? पेन उठाने की जरूरत नहीं है। और अगर पेन उठाने की जरूरत नहीं है तो वैसे भी आपको दिख रहा नहीं कि फंक्शन कंटिन्यूअस आएगा। यहां पे क्या आएगा आंसर बताओ। चलो सेकंड वाले में आप एक बार ट्राई करो। यहां पे अगर आप चेक करना चाहते हो तो क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, दूसरा वाला, तो यहां पे देखो पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी, और अगर पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी मतलब क्या ये कंटिन्यूअस फंक्शन होगा? यस, यहाँ पे आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ रही है ना, तो ये कंटिन्यूअस नहीं होगा, इट विल बी डिसकंटिन्यूअस। लेकिन इसको हम मैथमेटिकली कैसे प्रूव करेंगे, है ना, it is discontinuous at x equal to three. अब एग्जाम में आप ऐसे तो लिख नहीं सकते, एग्जाम में ऐसे बोल दोगे कि हाँ भाई दिख रहा है, देख लो आप, डिसकंटिन्यूअस है। क्यों डिसकंटिन्यूअस है? आप बोलोगे दिख तो रहा है <laughs> लेकिन ऐसे चलेगा नहीं, मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स है तो आपको मैथमेटिकली प्रूव करना पड़ेगा कि डिसकंटिन्यूअस है। तो उसका बेसिक डेफिनेशन क्या होता है, अगर आपको चेक करना है at x equal to three, तो आप जो एग्जाम वाला है उसको ये तो बोल नहीं सकते कि हाँ भाई दिख रहा है, आंखों से देख लो, है ना। <laughs> तो ये तो मतलब बेसिक लेमन लैंग्वेज हो गया ना। बट मैथमेटिकली अगर आपको प्रूव करना है तो आप ऐसे कर सकते हो ना, आप एफ ऑफ थ्री प्लस निकालो, एफ ऑफ थ्री माइनस निकालो और एफ ऑफ थ्री निकालो, इन तीनों का वैल्यू इक्वल आएगा क्या? इन तीनों का वैल्यू इक्वल यहाँ पे नहीं आएगा। अगर आप देखोगे एफ ऑफ थ्री प्लस का वैल्यू कोई बता सकता है क्या? थ्री प्लस मतलब थ्री से थोड़ा ज्यादा, तो अगर आप यहाँ पे चेक करोगे थ्री से थोड़ा सा ज्यादा, तो वहां पे बेसिकली थ्री प्लस पे जो फंक्शन का वैल्यू आएगा वो अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा, फाइव आएगा। तो यहाँ पे तो फाइव आ रहा है। थ्री माइनस पे, थ्री माइनस पे आप देख लो यहाँ पे थ्री से थोड़ा सा कम, ये वाला जो पॉइंट है थ्री माइनस है, थ्री से थोड़ा कम, तो वहां पे अप्रोक्सीमेटली फंक्शन का वैल्यू फोर है। और एफ ऑफ थ्री कितना है, एग्जैक्टली इक्वल टू थ्री पे आप चेक करो, x इक्वल टू थ्री पे, तो x इक्वल टू थ्री पे अगर आप चेक करोगे तो फंक्शन यहाँ पे डॉट है, यहाँ पे सर्कल है, तो जहां पे डॉट होता है वही वाला वैल्यू अपन कंसिडर करेंगे, तो फाइव वैल्यू है, ठीक है, तो इसका वैल्यू फाइव है। तो यहाँ पे देखो फंक्शन तो डिफाइंड है, है ना, function is defined at x equal to three, लेकिन लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना। यहाँ पर लिमिट को हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। तो ये फंक्शन बेसिकली क्या होगा, आपका फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा, है ना, फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा जब लिमिट एग्जिस्ट करेगी फंक्शन डिफाइंड होगा और दोनों का वैल्यू इक्वल और फाइनाइट भी होना चाहिए, ठीक है। It should be, uh, limit exist करनी चाहिए, फंक्शन डिफाइंड होना चाहिए और, uh, दोनों का वैल्यू इक्वल और फाइनाइट भी होना चाहिए। मतलब इन शॉर्ट आप ऐसे भी देख सकते हो कि अगर आप x इक्वल टू ए पे चेक कर रहे हो, if you are checking whether the function is continuous और not at x equal to a, तो आप यहाँ पे ये चेक कर लो कि आर एच एल का वैल्यू कितना है, है ना, R H L equal to L H L equal to value of the function होना चाहिए एंड इक्वल टू फाइनाइट होना चाहिए। तो अगर ये कंडीशन आ गई तो आप बोल सकते हो कि फंक्शन विल बी कंटिन्यूअस। समझ गए? फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा when RHL is equal to LHL, it is equal to the value of the function also and all of them are finite, then only the function will be continuous. ठीक है, तो ये भी आपको समझ में आ गया। अच्छा, लास्ट वाले में बता दो, x equal to 3 पे, यहाँ पे at x equal to 3 check करो। यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूंगा कि कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है, तो अगेन आप चेक करके बताओ, x इक्वल टू 3 पे लिमिट एग्जिस्ट करती है क्या? X इक्वल टू 3 पे लिमिट एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है? इस वाले फंक्शन में आप चेक करो। तो अगर मैं आपसे पूछूंगा f of 3 plus, f of 3 minus और f of 3, इन सब का वैल्यू निकालो, तो f of 3 प्लस का वैल्यू आपको दिख रहा है, it will be equal to 4, है ना। F of 3 माइनस का वैल्यू भी 4 आएगा ना, आप देख लो यहाँ पे डायग्राम से, अगर 3 प्लस तो 3 प्लस पे अगर आप फंक्शन का वैल्यू देखोगे, है ना, तो approximately it is equal to 4। यहाँ पे भी आप देख लो, ठीक है, यहाँ 3 माइनस पे देख लो, 3 प्लस पे देख लो, तो दोनों पे वैल्यू 4 है। और एफ ऑफ 3 का वैल्यू कितना है, एग्जैक्टली इक्वल टू 3 पे देखो तो डॉट कहाँ पे है, यहाँ पे तो सर्कल है, यहाँ पे डॉट है, तो इसका वैल्यू 5 है। तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, है ना, लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी आपका डिफाइंड है, लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी आपका डिफाइंड है, बट फिर भी क्या ये कंटिन्यूअस होगा? ये कंटिन्यूअस नहीं होगा क्योंकि दोनों इक्वल नहीं है। लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी डिफाइंड है, सब कुछ सही जा रहा है, बट दोनों का वैल्यू इक्वल नहीं है। तो अल्टीमेटली हम यही बोलेंगे कि this is discontinuous at x equal to 3, है ना, x इक्वल टू 3 पे डिसकंटिन्यूअस है। बाकी अगर आप अगले वाले पॉइंट पे यहां पे चेक करोगे कहीं पे x इक्वल टू 4 पे, तो इट विल बी कंटिन्यूअस, तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं है, है ना। केवल x इक्वल टू 3 पॉइंट पे हमने चेक किया, वहां पे लिमिट का वैल्यू और फंक्शन का वैल्यू अलग-अलग है, तो हम बोल देंगे कि इट इज डिसकंटिन्यूअस। तो समझ गए ना, इन शॉर्ट यहाँ पे बेसिक डेफिनेशन क्या है? बेसिक डेफिनेशन यही है कि लिमिट आपकी एग्जिस्ट करनी चाहिए, फंक्शन डिफाइंड होना चाहिए एंड दोनों का वैल्यू इक्वल भी होना चाहिए, then only the function will be continuous at that particular point. उस पर्टिकुलर पॉइंट पे तभी वो कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। एक और एग्जांपल देखते हैं, चलो ये वाला बताओ यहाँ पे। अच्छा, एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं कि ये जो लिमिट है, जैसे यहाँ पे limit of the function exist है ना, और फंक्शन भी डिफाइंड है, लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी डिफाइंड है। यहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है, फंक्शन फिर भी डिफाइंड है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है, फंक्शन भी डिफाइंड है। तो ये आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं। लिमिट एग्जिस्ट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है, फंक्शन डिफाइंड हो भी सकता है, नॉट डिफाइंड भी हो सकता है, बट ये आपस में इंडिपेंडेंट है। ऐसा नहीं होता कि अगर लिमिट एग्जिस्ट करेगी तो फंक्शन को डिफाइन होना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। उनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है। ऐसा नहीं होता कि अगर फंक्शन डिफाइंड है तो लिमिट को एग्जिस्ट करना ही पड़ेगा, है ना। Both of them are independent of each other. ये जो लिमिट है ये एग्जिस्ट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है, फंक्शन डिफाइंड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। वो सब कुछ डिपेंड करेगा कि उसका ग्राफ कैसा है, तो ग्राफ पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अगेन देखने से क्या लग रहा है बताओ, ये फंक्शन का आंसर क्या आना चाहिए? अगर मैं आपसे पूछूं कि एट x इक्वल टू थ्री, तो आपको देखने से क्या लग रहा है? चेक करो आप, at x equal to three check करके बताओ कि ये कंटिन्यूअस होना चाहिए, डिसकंटिन्यूअस होना चाहिए। तो देखने से तो यही लग रहा है कि ये जो फंक्शन है डिसकंटिन्यूअस होना चाहिए, क्योंकि पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी, इट शुड बी डिसकंटिन्यूअस, ठीक है। अब इसको मैथमेटिकली हम कैसे समझेंगे? तो अगर आपको मैथमेटिकली समझना है तो आप ऐसे देख लो कि एफ ऑफ थ्री का वैल्यू कितना है। एफ ऑफ थ्री का वैल्यू है नॉट डिफाइंड, मतलब इसमें तो फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है। एक्स इक्वल टू थ्री पे इस पर्टिकुलर फंक्शन का कोई वैल्यू है क्या? देखो यहाँ पे कोई ग्राफ है ही नहीं। ये जो x इक्वल टू थ्री है वहां पे तो डॉटेड लाइन है, है ना। अगर यहाँ पे डॉटेड लाइन है तो कोई ग्राफ है ही नहीं। और ये वाला जो ग्राफ है, ये जो रेड वाला ग्राफ है, ये और ऊपर की तरफ ऐसे जाता जाएगा, ठीक है। तो ये टेंड कर रहा है, बट x इक्वल टू थ्री पे x का वैल्यू जब एग्जैक्टली थ्री है तो वहां पे y का कोई वैल्यू है क्या? वहां पे तो डॉटेड लाइन है, तो वहां पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है। समझ गए ना। अगर आपसे कोई पूछेगा एफ ऑफ थ्री प्लस, तो एफ ऑफ थ्री प्लस का वैल्यू कितना है? तो थ्री से थोड़ा सा आगे जाओगे आप, ये वाला पॉइंट ले लो, ये थ्री प्लस है और थ्री से थोड़ा पीछे तो ये वाला पॉइंट है थ्री माइनस। तो थ्री प्लस पे आप चेक करो, तो थ्री प्लस पे इसका जो वैल्यू जाएगा ये बहुत बड़ा जाएगा, it will be infinite. And three minus पे, थ्री माइनस पे अगर आप चेक करोगे तो थ्री माइनस पे भी इसका जो वैल्यू जाएगा इट विल बी इनफाइनाइट। अच्छा एक बात बताना, हमने लिमिट्स चैप्टर में पढ़ा था कि अगर L H L is equal to R H L तो लिमिट एग्जिस्ट करेगी। तो इस पर्टिकुलर केस में लिमिट एग्जिस्ट करेगी क्या? एल एच एल इंफिनिटी है, आर एच एल भी इंफिनिटी है, दोनों का वैल्यू इनफाइनाइट इनफाइनाइट है, तो क्या लिमिट एग्जिस्ट करेगी? एक बार कोई बता सकता है क्या यहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट कर रही है या लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट? क्या लिखेंगे हम? हाँ एग्जैक्टली, ठीक है, this is limit does not exist, क्योंकि लिमिट एग्जिस्ट तभी करती है when L H L is equal to R H L and it should be equal to finite also ना, फाइनाइट भी होना चाहिए, ऐसा थोड़ी कि इनफाइनाइट इनफाइनाइट। तो मैंने आपको ये सिखाया था, है ना, लिमिट्स चैप्टर में एक्चुअली हमने देखा भी था कि अगर L H L equal to R H L equal to finite है then only limit will exist. अगर दोनों का वैल्यू इनफाइनाइट आ गया तो एक्चुअली तब भी हम क्या बोलेंगे, तब भी हम यही बोलेंगे लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, है ना। तो इस वाले फंक्शन में तो ये वाला जो फंक्शन अपने को गिवन है इसमें तो फंक्शन भी डिफाइंड नहीं है और लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती है। फंक्शन डिफाइंड नहीं है, लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, तो obviously the function is discontinuous. दिख गया होगा अब मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया है ना। एक और एग्जांपल फिर भी देख ही लेते हैं। इस वाले फंक्शन में बताओ at x equal to three limit exist करती है कि नहीं करती है, एक बार फटाफट देख के बता दो, लिमिट एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी। तो आप यहाँ पे निकालो f of three plus f of three minus, है ना, ये आर एच एल है basically, this is R H L, this is L H L, इन दोनों का वैल्यू निकालो। तो एफ ऑफ थ्री प्लस, तो थ्री प्लस पे जो फंक्शन का वैल्यू है दैट इज फोर, और थ्री माइनस पे, थ्री माइनस पे अगर आप चेक करोगे तो फिर से यहाँ से ऐसे चेक करोगे ना, ये थ्री माइनस और ये थ्री प्लस, तो अप्रोक्सीमेटली फंक्शन का जो वैल्यू है दैट विल बी फोर अप्रोक्सीमेटली, ये लिमिटिंग वैल्यू है, ठीक है। यस, तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, लिमिट तो एग्जिस्ट करती है, बट फंक्शन यहाँ पे आ जाएगा लिमिट एग्जिस्ट, लेकिन फंक्शन अगर मैं आपसे पूछूंगा f of three, f of three का मतलब x exactly equal to three पे देखो, x का वैल्यू जब एग्जैक्टली थ्री है, ना ज्यादा ना कम, ठीक है, ना तो ज्यादा है ना तो कम है, तो x exactly equal to three पे यहाँ पे तो सर्कल है और ऊपर कहीं पे भी डॉट है नहीं, ठीक है, ऊपर हर जगह डॉटेड लाइन है। अगर डॉटेड लाइन है तो यहाँ पे एफ ऑफ थ्री क्या है, एफ ऑफ थ्री आपका आ जाएगा नॉट डिफाइंड, तो फंक्शन डिफाइंड नहीं है, ठीक है, फंक्शन डिफाइंड नहीं है तो अल्टीमेटली ये क्या आ जाएगा भाई, कंटिन्यूअस तभी होगा, फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा जब लिमिट एग्जिस्ट करेगी, फंक्शन भी डिफाइंड होगा और दोनों का वैल्यू इक्वल भी होना चाहिए, तीनों का वैल्यू इक्वल होना चाहिए। अगर इन तीनों का वैल्यू इक्वल है then only the function will be continuous. तो इसका आंसर भी क्या है, इसका आंसर भी है कि दिस इज डिसकंटिन्यूअस, समझ गए, इट इज डिसकंटिन्यूअस कहां पे, it is discontinuous at x equal to three. तो ये आपको समझ में आ गया कि हम continuity और डिसकंटिन्यूटी कैसे चेक करेंगे किसी भी एक पॉइंट पे, है ना, एट अ पॉइंट आप उसको कैसे चेक करोगे, ये आपको समझ में आ गया। और आगे बढ़ते हैं, अब देखो कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है, जैसे ये वाला क्वेश्चन एक बार ट्राई करना, इसमें आपको फंक्शन गिवन है, ठीक है, find whether f x is continuous at x equal to zero और नॉट, है ना। तो f x x equal to zero पे कंटिन्यूअस है या कंटिन्यूअस नहीं है, ये आपको यहाँ पे पता लगाना है। यस, तो ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे, अब देखो x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूअस कब होगा, है ना, f x will be continuous at x equal to zero, ये कंटिन्यूअस कब होगा, if if limit of the function, if limit of the function at x tending to zero will be equal to the value of the function, तभी होगा ना भाई कंटिन्यूअस। तो कंटिन्यूअस तभी होगा if limit of the function will be equal to the value of the function.
यस, ये एकदम क्रिस्टल क्लियर है। फंक्शन x इक्वल टू जीरो पे कंटिन्यूअस तभी होगा जब लिमिट एग्जिस्ट करेगी, फंक्शन भी डिफाइंड होगा और दोनों का वैल्यू इक्वल भी होगा। तो आप यहाँ पे एक्चुअली लिमिट निकाल लो, limit x tending to zero निकालो, है ना, limit x tending to zero, इसका वैल्यू पहले निकालो, limit x tending to zero of f x. अच्छा, x टेंडिंग टू जीरो है, अब इसको ध्यान से समझना, ठीक है, यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर है। यहां तक कॉन्सेप्ट केवल इतना ही है कि आपको चेक करना है, फंक्शन आपको गिवन है, आपको चेक करना है कि कंटिन्यूअस है या नहीं x इक्वल टू जीरो पे। तो हम सबसे पहले लिमिट निकालेंगे, वैल्यू ऑफ द फंक्शन निकालेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि भाई दोनों का वैल्यू इक्वल है या नहीं। दोनों का वैल्यू इक्वल भी होना चाहिए और दोनों का वैल्यू फाइनाइट भी होना चाहिए, ठीक है। तो इज दिस फंक्शन कंटिन्यूअस? तो सबसे पहले तो लिमिट निकालते हैं। लिमिट निकालने के लिए x टेंडिंग टू जीरो है। अच्छा, मैंने आपको क्या समझाया था प्रीवियस चैप्टर में, अगर x टेंडिंग टू जीरो है इसका मतलब सिंपल होता है कि x का value is not equal to zero. अगर x टेंडिंग टू जीरो है इसका सिंपल मतलब होता है कि x का वैल्यू जीरो कभी नहीं होगा, या तो जीरो से थोड़ा ज्यादा होगा या जीरो से थोड़ा कम होगा, यह है ना। ये आप एकदम क्रिस्टल क्लियर रखना, if x is tending to zero that means x will never be equal to zero, या तो जीरो से थोड़ा ज्यादा होगा या जीरो से थोड़ा कम होगा। तो हम कौन सी वाली डेफिनेशन यूज करेंगे, ये ऊपर वाली या नीचे वाली? यहाँ पे लिखा है x is tending to zero, तो जब x is tending to zero that means x is not equal to zero. तो ये ऊपर वाला जो है वो आपका फंक्शन है, ये ऊपर वाला जो है वो आपका फंक्शन है और इसका लिमिट आपको निकालना है। तो इसका लिमिट कैसे निकालेंगे? अब लिमिट निकालने के लिए पहला स्टेप क्या होता है? सबसे पहला स्टेप यही होता है कि आपको फॉर्म चेक करना पड़ेगा। तो ये कौन सा इनडिटर्मिनेट फॉर्म है? तो स्टेप वन है ना, स्टेप वन आप चेक करो कि ये फॉर्म कौन सा है। तो ये जो इनडिटर्मिनेट फॉर्म है इसमें आप x का वैल्यू जीरो पुट करो तो cos जीरो वन और cot जीरो कितना आ जाएगा, ये cot जीरो आ जाएगा, cos जीरो बाई sin जीरो ना, तो वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म आपको चमक गया होगा। दिस इज वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म। और अगर वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म है तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं? वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म को सॉल्व करने का क्या तरीका होता है? इसको सॉल्व करने का तरीका देखो, यहाँ पे सॉल्व करते हैं, limit x tending to zero और cos x की पावर है cot स्क्वायर x, ठीक है। ये वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म है, तो वन की पावर इंफिनिटी फॉर्म को सॉल्व करने का तरीका होता है e की पावर में, e की पावर यहाँ पे limit x tending to zero, इसको कट और पेस्ट याद आ गया, e की पावर कट पेस्ट और यहाँ पे आ जाएगा एफ एक्स माइनस वन, तो f x minus one into g x, तो इंटू कॉट स्क्वायर एक्स। अब ये लिमिट निकालो, तो ये वाली लिमिट निकालोगे तो कितना आ जाएगा? ये लिमिट हम कैसे निकालेंगे? ये लिमिट निकालने के लिए e की power limit x tending to zero, और यहाँ पे है cos x minus one, और इसको आप नीचे भेज दो एक्चुअली, ये जो कॉट स्क्वायर है इसको आप लिख दो नीचे tan स्क्वायर x, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगा ना। अब आपको चमक गया होगा कौन सा स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये tan स्क्वायर x है, तो यहाँ पे आप एक्चुअली मल्टीप्लाई कर दो x स्क्वायर के साथ और डिवाइड कर दो x स्क्वायर के साथ। तो जैसे ही आप मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म दिख गया क्या, एक तो स्टैंडर्ड फॉर्म ये है और दूसरा हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म ये है। ये कौन सा स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है वन माइनस कॉस डब्बा डिवाइडेड बाय डब्बा स्क्वायर, लेकिन ये वन माइनस नहीं है, ये कॉस डब्बा माइनस वन है, तो इसका value minus one by two आ जाएगा, है ना। तो अगले स्टेप में कितना आ गया, e की पावर, इसका वैल्यू है माइनस वन बाई टू और इसका वैल्यू है वन, तो ultimately we are getting e raise to minus one by two. चमक गया होगा। तो ये तो लिमिट आ गया, और फंक्शन का वैल्यू कितना है at x equal to zero, जब x का वैल्यू जीरो है तब फंक्शन का वैल्यू कितना, तो ये f of zero, f of zero आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, है ना। When x is equal to zero that time the value of the function is this. तो क्या दोनों इक्वल है, है ना। हमने लिमिट ऑफ द फंक्शन निकाला, limit f x at x tending to zero, ये हमने निकाला, इसका वैल्यू कितना आया e की power minus one by two, और फंक्शन का वैल्यू भी वही है, तो दोनों इक्वल है, और दोनों इक्वल भी है, दोनों फाइनाइट भी है, तो इसका मतलब ये फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। तो इसका फाइनल आंसर क्या है, इसका फाइनल यही आंसर यही आएगा, it is continuous at x equal to zero. एकदम क्रिस्टल क्लियर। ये वाला क्वेश्चन कितने लोगों को समझ में आ गया, it is continuous at x equal to zero. Yes definitely ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से सब लोगों को। तो बस आपको लिमिट निकालना है, फंक्शन का वैल्यू निकालना है एट दैट पॉइंट, जिस पॉइंट पे आप चेक कर रहे हो। यहाँ पे हम x इक्वल टू जीरो पे चेक कर रहे हैं, तो फंक्शन का वैल्यू उस पॉइंट पे, लिमिट ऑफ द फंक्शन भी उसी पॉइंट पे, एंड देन आप चेक करो कि दोनों इक्वल एंड फाइनाइट है या नहीं। ठीक है, एक और क्वेश्चन करेंगे, चलो, है ना। ये वाला क्वेश्चन एक बार आप ट्राई करो। यहाँ पे अगेन क्वेश्चन में आपको गिवन है कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। अच्छा, ये रिवर्स क्वेश्चन है, है ना, this is reverse question. Question में आपको गिवन है कि फंक्शन है, फंक्शन कंटिन्यूअस है और फंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस है, it is continuous everywhere, then prove that a into b is equal to one. तो ये कैसे प्रूव करेंगे, है ना। इसको प्रूव करने के लिए देखो आपको क्वेश्चन में क्या बोला है, फंक्शन इज कंटिन्यूअस। अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है इसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूअस हर जगह है, कोई भी पॉइंट आपको मेंशन तो है नहीं कि भाई फंक्शन कंटिन्यूअस इस वाले पॉइंट पे है या उस वाले पॉइंट पे है, ऐसी बातें तो ये कर ही नहीं रहा है ना, एकदम बहकी बहकी बातें। तो ये एकदम टू द पॉइंट बात कर रहा है कि भाई फंक्शन कंटिन्यूअस है, और अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो हर जगह फंक्शन कंटिन्यूअस है। अगर फंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस है तो can we say that function is continuous at x equal to zero also, है ना। This particular function is continuous at x equal to zero, और x इक्वल टू जीरो जीरो पे आपको दो अलग अलग डेफिनेशन गिवन है। तो सबसे पहले आप निकालो लिमिट, है ना। सबसे पहले आप निकालो limit, limit x tending to zero of f x, और एफ एक्स कितना है, ये वाला फंक्शन लेंगे ना, क्योंकि x is tending to zero, अगर टेंडिंग टू जीरो मतलब नॉट इक्वल टू जीरो, तो आप ये ले लो e raise to x minus one, और इसकी लिमिट हम कैसे निकालेंगे, इसकी लिमिट निकालने के लिए सजावट मेथड यूज कर लो, है ना। देखो एक ही स्टेप में कर देते हैं, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा एक ही स्टेप में, तो ये भी लिखा हुआ है। और ये जो कोसीक है, ये कोसीक को आप लिख दो वन बाई साइन, तो यहाँ पे आ जाएगा साइन ऑफ ए एक्स, ठीक है। तो सजावट मेथड है, सजावट मेथड करेंगे तो यहाँ पे एक्स क्यूब आएगा, मतलब बेसिकली इसका कलर चेंज कर देता है, आपने डिवाइड मल्टीप्लाई करना है, ओके। तो एक्स क्यूब से डिवाइड कर दो और एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई भी कर दो, चमक गया होगा। मैंने क्या किया, एक्स क्यूब से डिवाइड और एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये कितना बन गया, अब ये बन गया वन, दिस विल बिकम वन, ये भी बन गया वन, दिख गया होगा ना। This is e raise to डब्बा माइनस वन बाई डब्बे का स्क्वायर, और यह लॉग ऑफ वन प्लस डब्बा डिवाइडेड बाई डब्बा, तो इसका वैल्यू भी वन। और यहाँ पे आपको ए से मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा, है ना, तो आप ए से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो। अब इसका वैल्यू भी कितना है, तो ये भी बन गया वन। तो अल्टीमेटली लिमिट कितना आ रहा है, अगर आप पूरा कैलकुलेट कर लोगे तो जो लिमिट का वैल्यू आएगा, लिमिट का वैल्यू आएगा वन बाई ए। अब क्वेश्चन में आपको क्या बोल, ये भी गिवन है कि एफ ऑफ जीरो कितना आएगा, तो लिमिट तो हमने निकाल दिया है ना, लिमिट ऑफ द फंक्शन आ गया। अब आप वैल्यू ऑफ द फंक्शन निकालो, एफ ऑफ जीरो कितना है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो f of zero, f of zero का वैल्यू कितना है, तो at x equal to zero the value of the function is b, है ना, ये नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है, मिक्स मत कर देना, ठीक है। तो f of zero is equal to b. अब दोनों को इक्वेट कर दो, क्योंकि फंक्शन कंटिन्यूअस है, फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा ना when value of the function is equal to the limit of the function. तो one by a is equal to b, तो बस आ गया, आ गया ना, value of the function is equal to the limit of the function, hence proved. चमक गया, बहुत ही चिंदी क्वेश्चन था ये तो, है ना, हेंस प्रूव्ड। चलो और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो और चेक करके बताओ कि भाई इस, इन्होंने बोला discuss the continuity of f x at x equal to zero, ठीक है। तो इनका क्वेश्चन है डिस्कस, बट आप डिस्कस मत करना, आप आपस में डिस्कस मत करो, सीधा मुझे बता दो, <laughs> ठीक है, डिस्कस मत करो क्लास में, चैट करते रहते हो, <laughs> ठीक है। तो आपस में डिस्कस नहीं करना है, सीधा आंसर बता दो कि भाई x इक्वल टू जीरो पे कंटिन्यूअस होगा या नहीं होगा, चेक करके बताओ, है ना। So check at x equal to zero, at x equal to zero is the function continuous और इज द फंक्शन डिसकंटिन्यूअस, चेक करके बताओ, ठीक है। At x equal to zero, तो सबसे पहले लिमिट निकाल लो, at x equal to zero अपने को चेक करना है, तो पहले तो आप लिमिट निकाल लो, limit x tending to zero और फंक्शन क्या है, यहाँ पे फंक्शन है वन प्लस थ्री एक्स और इसकी पावर है वन बाई एक्स। तो ये फंक्शन है, कौन सा फॉर्म है, ये कौन सा इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, तो x का वैल्यू जीरो पुट करो। तो जैसे ही आप x का वैल्यू पुट करोगे जीरो, x का वैल्यू जीरो तो ये आ गया वन, और x का value zero, one upon zero, one upon zero, तो दैट इज इन्फिनिटी। तो वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है, और अगर वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है तो कोई भी सॉल्व कर लेगा। E की power limit x tending to zero है ना, वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म को कैसे सॉल्व करते हैं <laughs> ये तो मजाक हो गया है ना। तो बस यहाँ पे आप कर दो f x minus one, f x minus one करोगे तो थ्री एक्स आएगा और मल्टीप्लाइड बाई जी एक्स, तो एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, बस आपको दिख गया कि कितना आ रहा है, ई क्यूब आ रहा है। और यहाँ पे वैल्यू ऑफ द फंक्शन कितना है, एक्स इक्वल टू जीरो पे भी ई क्यूब है, तो सेम सेम है ना, f of zero is equal to limit x tending to zero, दोनों का वैल्यू इक्वल है तो ये फंक्शन कंटिन्यूस है। तो आप यहाँ पे बोल सकते हो कि since the value of the function is equal to limit of the function, therefore function f x is continuous at x equal to zero. चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है ये x इक्वल टू जीरो पे कंटिन्यूस है, बिल्कुल सही आंसर। जिन जिन का आंसर आ गया कंटिन्यूस, बिल्कुल सही, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये जो क्वेश्चन है ये JEE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसको आप एक बार ट्राई करो, है ना। JEE advance P Y Q previous year question है, है ना। आप इसको अपनी जो पी वाई क्यू वाली बुक है उस पर आपको ये मिल जाएगा, इसको आप एक बार ट्राई करो, ठीक है। ये कैसे करेंगे, इसमें आपको बताना है कि determine the value of a if possible. अच्छा, अगर पॉसिबल हो तो बताओ, <laughs> ठीक है, अगर हो सके तो बता दो, ना हो सके तो कोई बात नहीं। <laughs> कितना मतलब जेनरस है, है ना JEE वाले, वो मतलब रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर बता मतलब पता है तो बता दो प्लीज, नहीं पता है तो मत बताना, कोई बात नहीं, गुस्सा क्यों कर रहे हो <laughs> है ना। बहुत ही जनरस है, क्वेश्चन की लैंग्वेज काफी बढ़िया लगी अपने को, है ना। Determine the value of a if possible so that the function is continuous at x equal to zero. अच्छा, फंक्शन कंटिन्यूअस है x इक्वल टू जीरो पे, तो आपको a का वैल्यू बताना है, ठीक है, a का वैल्यू बताना है। तो कैसे करेंगे बताओ? फंक्शन कंटिन्यूअस तभी आएगा ना, यहाँ पे देखो अलग अलग डेफिनेशन है, x लेस देन जीरो के लिए कुछ और है, x इक्वल टू जीरो के लिए कुछ और है, और x ग्रेटर देन जीरो के लिए कुछ और है, ठीक है। तो बेसिकली ये फंक्शन कंटिन्यूअस कब होगा? ये फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा ना जब f of zero minus will be equal to f of zero plus and it should be equal to f of zero. इन तीनों का वैल्यू इक्वल होना चाहिए, मतलब L H L equal to R H L equal to the value of the function, then only the function will be continuous at x equal to zero. ये बात समझ में आ रही है? फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा x इक्वल टू जीरो पे जब इन तीनों का वैल्यू इक्वल आएगा। तो सबसे पहले आप निकालो यहाँ पे एल एच एल, ये एल एच एल निकालो। एल एच एल मतलब L H L मतलब ये f of zero minus, f of zero minus मतलब ये जो x लेस देन जीरो ये वाला जो फंक्शन है इसमें आप निकालो limit x tending to zero, है ना, limit x tending to zero of this particular function one minus cos four x upon x square. तो इसकी लिमिट कैसे निकालेंगे? इसकी लिमिट निकालने के लिए आप क्या करो, यहाँ पे 16 से डिवाइड कर दो और 16 से मल्टीप्लाई कर दो। अब ऐसा क्यों किया, 16 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो तो आपको दिख गया होगा ना ये क्या है, ये है वन माइनस कॉस डब्बा, स्टैंडर्ड फॉर्म दिख गया, वन माइनस कॉस डब्बा, और ये नीचे वाला जो है इसको आप लिख दो डब्बे का स्क्वायर, तो 16 x square is basically four x का होल स्क्वायर। तो दिख गया होगा ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गया। और अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गया तो इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू आएगा one by two, one minus cos डब्बा बाई डब्बा स्क्वायर, तो one by two into sixteen, तो ultimately one by two into sixteen, so that is eight. तो इसका वैल्यू तो एट आ रहा है एफ ऑफ जीरो माइनस, ठीक है, एफ ऑफ जीरो माइनस का वैल्यू एट आ गया, इसका वैल्यू कितना है एट। अच्छा इसका वैल्यू कितना है एफ ऑफ जीरो का, एफ ऑफ जीरो का वैल्यू ए है, दैट इज ऑलरेडी गिवन, तो यहाँ पे ए का वैल्यू एट आ सकता है, बट ये तब तभी तो यहाँ पे लिखा है इफ पॉसिबल। तुम्हें क्या लगा JEE वाले सच में मतलब अच्छे बन गए, ये इफ पॉसिबल इसीलिए लिखा है क्योंकि ए का वैल्यू आप डायरेक्टली एट टिक कर दोगे तो गलत आंसर भी हो सकता है, क्या पता इसका वैल्यू एट आ ही नहीं रहा है, तो फिर आपका आंसर तो ये निकालना पड़ेगा। एफ ऑफ जीरो प्लस का वैल्यू भी एट आना चाहिए, अगर इसका वैल्यू कुछ और आ गया, मान लो सिक्स आ गया या सेवन आ गया, तो आप यहाँ पे आंसर क्या दोगे, है ना। अगर, अगर मान लो अगर इसका वैल्यू कुछ और आ गया, एफ ऑफ जीरो प्लस आपने निकाला और इसका वैल्यू मान लो सेवन आ गया, थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर लो, तो फिर एल एच एल और आर एच एल कभी इक्वल हो ही नहीं पाएगा। तो फिर आपको बोलना पड़ेगा कि ऐसी कोई ए की वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करती है, है ना, no such value of a will exist. तो फिर उस केस में आपका आंसर आ जाएगा ए एलिमेंट ऑफ फाई, मतलब ऐसी कोई वैल्यू, या फिर आप बेसिकली बोल सकते हो नो वैल्यू, है ना, नो सॉल्यूशन हम बोलते हैं ना जिसको, नो सॉल्यूशन या फाई, ऐसा कुछ आपको बोलना पड़ेगा। बट ये तो तभी आपको बोलना पड़ेगा, तभी यहाँ पे लिखा है इफ पॉसिबल, कि अगर ऐसी कोई वैल्यू एग्जिस्ट करती है तो बताओ। समझ में आया ये ऐसा क्यों लिखा है? अच्छा तो इसका वैल्यू निकालेंगे, एफ ऑफ जीरो प्लस निकालना एक बार, एफ ऑफ, अरे कहाँ चला गया, हाँ, f of zero plus, f of zero plus निकाल दो। अब ये सेवन तो है नहीं, आप निकाल के एक बार देखो, तो आर एच एल का वैल्यू निकालना पड़ेगा ना, आर एच एल मतलब एफ ऑफ जीरो प्लस, तो यहाँ पे आप करोगे limit x tending to zero, और ये वाला फंक्शन है एक्स ग्रेटर देन जीरो ना, जीरो प्लस है, तो एक्स इस, इस फंक्शन का लिमिट निकालो। तो ये वाला जो फंक्शन है दैट इज रूट एक्स, और यहाँ पे है under root of sixteen plus root x. तो इसको तो रैशनलाइज कर दो, है ना, सिंपल सा है, इसको आप रैशनलाइज कर दो, इसको आप जैसे ही रैशनलाइज करोगे, है ना, तो ये बेसिकली सिंप्लीफाई हो जाएगा and you will get the answer. तो limit x tending to zero. अच्छा बताना इसको रैशनलाइज करेंगे तो कितना आएगा, ये 16 और इधर भी 16 आ जाएगा तो वो तो कैंसिल हो जाएगा, तो 16 से 16 कैंसिल, रूट एक्स नीचे भी रूट एक्स आ जाएगा, तो बस बेसिकली ये आएगा रूट एक्स, नीचे भी आ जाएगा रूट एक्स, है ना। मतलब बेसिकली आप यहाँ पे रैशनलाइज करके देखो, जैसे ही आप रैशनलाइज करोगे तो ये 16 और 4 का स्क्वायर वो भी 16, तो वो कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली यहाँ पे ऊपर आ जाएगा कॉन्जुगेट, तो 16 प्लस रूट एक्स और प्लस 4, ठीक है। तो ये सिंपल सा ही क्वेश्चन है और ये हो गया कैंसिल, तो अल्टीमेटली लिमिट कितनी आ रही है, एक्स का वैल्यू 0 पुट कर देना, तो एक्स का वैल्यू 0 पुट कर दोगे तो 4 प्लस 4 ये भी 8 आ रहा है, ठीक है। अल्टीमेटली ये भी 8 है, ये भी 8 है, इसका वैल्यू 8, इसका वैल्यू भी 8 और इसका वैल्यू ए, तो 8 इक्वल टू 8 इक्वल टू ए, तो सही है, मतलब ए का वैल्यू 8 है ना। फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा x इक्वल टू 0 पे, फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा x इक्वल टू 0 पे, सिंपल सी बात है। तो a का वैल्यू 8 आ जाएगा, बट इसमें आपको दोनों निकाल के चेक करना पड़ेगा, जल्दबाजी में आंसर मत कर देना। अगर किसी ने एक मान लो ये निकाल के आंसर 8 टिक कर दिया और फिर बाद में पता, ऐसा भी एक क्वेश्चन आ चुका है <laughs> है ना, जेई आई थिंक 2016-17 के आसपास ऐसा भी एक क्वेश्चन आया था जिसमें ऑप्शन भी थे बकायदा और इसका वैल्यू अलग आ रहा था, तो आपको उसमें लिखना था कि ऐसी कोई ए की वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करेगी क्योंकि लिमिट कभी भी एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो ये कंटिन्यूस हो ही नहीं पाएगा, कुछ भी कर लो आप, आपके हाथ में नहीं है <laughs> ठीक है, समझ गए। तो यस, तो आपको हमेशा चेक करना पड़ेगा। ये भी जेई का ही क्वेश्चन है, इसको भी आप एक बार ट्राई कर सकते हो, ये भी कोई ना कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है, इसको एक बार आप ट्राई करो, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। इसको कैसे करेंगे, यस हाँ, प्लस फोर, प्लस फोर बिल्कुल है, प्लस फोर आ गया, ठीक है। ये वाला एक बार ट्राई करो, इसमें भी आपको बोला है कि function is continuous for all x between 0 and pi, 0 और पाई के बीच में x का वैल्यू कुछ भी ले लो, वहां हर जगह ये कंटिन्यूअस है। तो हम कौन कौन से पॉइंट्स पे यहाँ पे चेक करेंगे, आपको a और b का वैल्यू निकालना है। तो एक तो आप पाई बाई फोर पे कंटिन्यूअस कर दो, है ना, at x equal to pi by four the function will be continuous, और फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा जब एफ ऑफ, यहाँ पे क्या आएगा, फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा ना जब f of pi by four minus it should be equal to f of pi by four plus and it should be equal to f of pi by four, इन तीनों का वैल्यू सेम होना चाहिए। तो बस ये कंडीशन लगा दो आप, है ना। यहाँ पे क्वेश्चन में आपको बोला है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है, और अगर इस, इस तरह के क्वेश्चन को करने का एक शॉर्टकट भी होता है कि देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे x less than pi by four है और यहाँ पे x greater than equal to pi by four है, ठीक है। तो x less than pi by four के लिए ये डेफिनेशन है और x greater than pi by four के लिए ये वाली डेफिनेशन है। तो एक बार पाई बाई फोर आप इसमें पुट करो एक बार पाई बाई फोर इसमें पुट कर दो, तो एक बार एल एच एल आएगा, एक बार आर एच एल आएगा, समझ गए, और दोनों को इक्वेट कर दो बस। तो आप केवल इन दोनों को निकालो, इसको निकालने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप केवल इसको निकालो, इसको निकालो, ये एल एच एल कैसे आएगा? अगर आपको लेफ्ट हैंड लिमिट निकालना तो इसमें पाई बाई फोर पुट कर दो बस, इसमें है ना x less than pi by four वाले में x का वैल्यू पाई बाई फोर पुट करना, तो x का वैल्यू पाई बाई फोर पुट करेंगे तो क्या बनेगा ये ए रूट टू, और ये बनेगा sine pi by four. Sine pi by four का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू, है ना, इक्वल टू, और इसमें एक बार पाई बाई फोर पुट कर दो तो two into pi by four, two into pi by four into cot of pi by four, cot pi by four होता है वन और प्लस बी, तो ये आ गया। तो यहां से एक इक्वेशन आ जाएगी ना, दिस विल गेट कैंसल्ड, तो अल्टीमेटली कितना आएगा बताना, अल्टीमेटली यहाँ पे आ जाएगा a equal to pi by four plus b, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन नंबर वन आ गई, this is equation number one. अब similarly x equal to pi by four पे आपने कंटिन्यूअस कर दिया, सिमिलरली अब यहाँ पे आप x equal to pi by two पे भी कंटिन्यूअस कर दो, क्योंकि ये जो डेफिनेशन है वो अलग अलग है ना, पाई बाई टू से कम तो ये ऊपर वाली डेफिनेशन है, और पाई बाई टू से ज्यादा तो ये नीचे वाली डेफिनेशन है। तो एक बार इसमें पाई बाई टू पुट करो, अब पाई बाई टू पुट करना है, है ना, एक बार पाई बाई टू इसमें पुट करो, एक बार पाई बाई टू इसमें पुट करो और इक्वेट कर दो बस, समझ गए। तो at x equal to pi by two also the function is continuous, तो आप यहाँ पे कर दो f of pi by two minus equal to f of pi by two plus, बस इतना कर दो, है ना, इतना कर दोगे तो एक और इक्वेशन आ जाएगी। तो एक और इक्वेशन क्या आएगी बताना, इसमें पाई बाई टू पुट करोगे, इसमें पाई बाई टू पुट करोगे तो कॉट पाई बाई टू वो तो जीरो होता है, ठीक है, प्लस बी, तो प्लस बी, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, इसमें पाई बाई टू पुट करना तो a cos pi, cos pi का वैल्यू होता है माइनस वन, ठीक है ये, और यहाँ पे बी और साइन पाई बाई टू तो दैट इज वन, तो ये आ गया अल्टीमेटली, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा two b equal to minus a, बस अब दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हो, ये इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व कर लोगे तो आपका ए और बी का वैल्यू आ जाएगा। बताओ था क्या इस क्वेश्चन में, कुछ भी सिंपल सिंपल से क्वेश्चन बेसिकली ये सब है ना, कर लोगे ना। तो अब इसके बाद आपको क्या करना है, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है बस। तो ए का वैल्यू है pi by four plus b, और दूसरी इक्वेशन क्या है, दूसरी इक्वेशन हमारे पास है ए का value minus two b put कर दो, ए का वैल्यू है माइनस टू बी, आप दोनों को इक्वेट कर दो, दोनों को इक्वेट कर देंगे तो minus three b equal to pi by four, तो बी का वैल्यू तो आ जाएगा माइनस पाई बाई ट्वेल्व, ठीक है। और ए का वैल्यू, ए का वैल्यू यहाँ से निकाल लेना, ठीक है। So this will be how much, minus two into minus pi by twelve, तो ये आ जाएगा पाई बाई सिक्स। चमक गया, ये कितने लोगों का आंसर आ गया? तो बस पाई बाई सिक्स और माइनस पाई बाई ट्वेल्व, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था। तो अगेन मतलब यहाँ पे हमने कॉन्सेप्ट वही यूज किया है कि फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा when LHL is equal to RHL is equal to value of the function. यहाँ पे भी आप value of the function, but इसमें आपको ये समझ में आ रहा है ना कि value of the function same ही होगा। आप इसमें पाई बाई टू पुट करो और equal to pi by two भी इधर ही है, देखो इधर equal to pi by two है, x equal to pi by two कहाँ पे है, equal to pi by two यहीं पे है। तो आप x का value in fact pi by two भी पुट करोगे तो वो सेम ही आएगा, है ना। तो यहाँ पे एल एच एल और value of the function will be same, L H L और value of the function will be same. तो बेसिकली आप यहाँ पे किसी भी दो को निकाल के इक्वेट कर सकते हो, सब कुछ निकालने की जरूरत नहीं है, किसी दो को निकाल के इक्वेट कर दो, डायरेक्टली आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे, ये भी JEE का ही क्वेश्चन है, है ना, ये थोड़ा पुराने जमाने का क्वेश्चन है, ठीक है, इसको एक बार ट्राई करना। तो determine the value of a and b such that f x is continuous at x equal to zero. X equal to zero पे फंक्शन कंटिन्यूअस है, है ना, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूअस। तो अब आपको आई थिंक ये फील आ रही होगी कि अगर आपको लिमिट्स आता है, ये पूरा चैप्टर तो लिमिट ही है, L H L R H L यही सब चलेगा इसमें, <laughs> ठीक है। तो अगर आपको लिमिट्स आता है तो Continuity और डिफरेंशिएबिलिटी बस खत्म है, ठीक है, वो भी आपको आ जाएगा, बड़े आराम से आ जाएगा। जिनको लिमिट नहीं आता है वो थोड़ा रिवाइज करो, ठीक है, रिवाइज करना पड़ेगा, लिमिट के लेक्चर आपको अच्छे से कंप्लीट करने पड़ेंगे, Continuity का डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है ना। यस, ये वाला एक बार ट्राई करना। यहाँ पे again this function is continuous at x equal to zero, तो अगर at x equal to zero the function is continuous, अगर कंटिन्यूअस है तो इसका मतलब f of zero minus should be equal to f of zero, it should be equal to f of zero plus. इन तीनों को निकाल के इक्वेट कर दो, तो कॉन्सेप्ट तो यही है, है ना। अब एफ ऑफ जीरो माइनस कैसे निकालोगे, L H L, L H L का वैल्यू निकालो, L H L is basically f of zero minus. तो एफ ऑफ जीरो माइनस के लिए जीरो माइनस मतलब लेस देन जीरो, तो ये वाली डेफिनेशन, इसमें आप लिमिट निकालो, तो यहाँ पे आ जाएगा limit x tending to zero, zero या जीरो माइनस भी आप लिख सकते हो, ठीक है। You can write limit x tending to zero, zero minus, मतलब बेसिकली ये समझने का है कि दिस इज जीरो माइनस, यहाँ पे x का जो वैल्यू है वो जीरो माइनस, और ये है one plus, one plus mod of sine x, one plus mod of sine x, और इस पूरे की पावर क्या है, a upon mod of sine x, तो ये है। अब ये कौन सा फॉर्म है बताना, ये जो है ये कौन सा फॉर्म है, 1 plus mod of sine x, तो ये बेसिकली 1 की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है, दिख गया। X का वैल्यू 0 पुट कर दो, तो जैसे ही आप x का वैल्यू 0 पुट करोगे दिस इज 1 की पावर इन्फिनिटी फॉर्म, दिखा कि नहीं? यस, दिस इज 1 की पावर इन्फिनिटी फॉर्म। अगर 1 की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है तो ये तो हमारा इलाका है, इसमें क्या है, इसमें तो सब कुछ हमें आता है। तो e की power limit x tending to 0 minus और यहाँ पे एफ एक्स माइनस वन, तो एफ एक्स माइनस वन करोगे तो मॉड साइन एक्स है ना, 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा, तो f x minus one into g x, तो into a divided by mod of sine x. अब ये तो कैंसिल हो गया, तो अल्टीमेटली ये आ जाएगा ई रेस टू ए, ठीक है। तो इसका वैल्यू आ गया ई रेस टू ए, ठीक है, ई रेस टू ए। अब आप ये निकाल लो, एफ ऑफ जीरो प्लस निकाल लो, तो जीरो प्लस मतलब ग्रेटर देन जीरो, तो इसका लिमिट निकाल लो। एक बार इसका लिमिट निकालेंगे, एक बार इसका लिमिट निकालेंगे और तीनों को इक्वेट कर देंगे। यहाँ पे तो बी है, ठीक है, इसका लिमिट, इसका लिमिट और बीच में बी है, तीनों को इक्वेट कर दोगे, you will get the answer, simple, ठीक है। तो इसका लिमिट कितना आएगा, यहाँ पे आर एच एल भी निकाल लेते हैं, तो आर एच एल निकालने के लिए अगेन, अ, लिमिट, ठीक है, लिमिट एक्स टेंडिंग टू 0 और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, e raise to tan two x, e raise to यहाँ पे है टेन टू एक्स, और इसको रीअरेंज कर दो, ठीक है, tan two x divided by यहाँ पे आप लिख दो टेन थ्री एक्स। अब इसमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड मल्टीप्लाई, आप डिवाइड कर दो टू एक्स और मल्टीप्लाई कर दो टू एक्स, मल्टीप्लाई कर दो थ्री एक्स, डिवाइड कर दो थ्री एक्स, तो इसका वैल्यू, इसका वैल्यू 1, इसका वैल्यू 1 और यहाँ पे एक्स और एक्स कैंसिल, तो अल्टीमेटली कितना आ गया, e raise to two by three आ गया। तो बस अब तीनों को इक्वेट कर दो, तीनों को इक्वेट करोगे तो कितना कितना है, ये एफ ऑफ जीरो माइनस, तीनों का वैल्यू आ गया ना, f of zero minus, f of zero और एफ ऑफ जीरो प्लस, तीनों का वैल्यू आ गया। इसका वैल्यू कितना है, ई रेस टू ए, और एफ ऑफ जीरो कितना है, एक्स इक्वल टू जीरो पे जो फंक्शन का वैल्यू है दैट इज बी, तो यहाँ पे बी है, and this is equal to e raise to two by three. तो बस ए और बी का वैल्यू दिख गया आपको, ठीक है, कितना कितना है, ये सिंपल है ना। तो बी का वैल्यू ये है, यहाँ पे जो बी का वैल्यू है that is e raise to two by three और ए का वैल्यू है two by three. So this is the final answer, ठीक है, फाइनल आंसर ये है। सिंपल, काफी सिंपल चैप्टर है ये, मतलब सिंपल सिंपल क्वेश्चन ही है। चलो एक और JEE का क्वेश्चन करेंगे, JEE 2011, ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे? यस, इसको भी ट्राई कर लो एक बार, फटाफट से आंसर बता दो। यस, JEE 2011 का, अ, ये वाला क्वेश्चन है। तो अगेन यहाँ पे बोला है find the value of P and Q, find the value of P and Q for which this function is continuous for all x element of R, everywhere it is continuous. और अगर हर जगह कंटिन्यूअस है तो x इक्वल टू 0 पे भी कंटिन्यूअस होगा, है ना। तो आप इसको बस at x equal to 0 आप इसको कंटिन्यूअस बना लो, at x equal to 0 it should be continuous. अब ये कंटिन्यूअस तभी आएगा जब f of 0 minus is equal to f of zero and that is equal to f of zero plus, ठीक है। तो एफ ऑफ जीरो माइनस मतलब इसकी लिमिट निकालो, फिर इसकी ये वाला वैल्यू तो ऑलरेडी गिवन है क्यू, और इसकी लिमिट निकाल दो, समझ गए ना। तो मतलब ऊपर वाले की लिमिट, नीचे वाले की लिमिट और इक्वेट कर दो क्यू के साथ, तो पी और क्यू का वैल्यू आएगा। तो ये एग्जैक्टली वैसा ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऊपर वाले का लिमिट कैसे निकालेंगे, एफ ऑफ जीरो माइनस निकालो पहले तो आप, एफ ऑफ जीरो माइनस, तो इसके लिए limit x tending to zero minus, और यहाँ पे क्या है sine, sine of p plus one into x plus sine x और डिवाइडेड बाई एक्स है। अच्छा, तो यहाँ पे एक्स के साथ आप डिवाइड कर सकते हो ना, और अल्टीमेटली यहाँ पे पी प्लस वन भी कर देना आप, ठीक है। तो पी प्लस वन और इधर भी आ जाएगा पी प्लस वन, डायरेक्टली आ जाएगा। तो ये पूरा बन गया डब्बा, ठीक है, ये वाला डब्बा और ये वाला भी डब्बा। तो कितना आ गया वैल्यू, पी प्लस वन और यहाँ पे प्लस वन। तो ultimately what is the answer, this will be p plus two आ गया, ये चमक गया पी प्लस वन और यहाँ पे प्लस वन, तो ये पी प्लस टू आ जाएगा। तो ये आ गया। अब इसका लिमिट कैसे निकालेंगे, ये वाला जो है आर एच एल, ओहो एक मिनट यहाँ पे करना पड़ेगा, तो आर एच एल कर लेते हैं, एफ ऑफ जीरो प्लस, यहाँ पे limit x tending to zero plus, और इसका लिमिट निकालना है, ठीक है। ये तो इसमें एक काम करो, ये जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर में में से रूट एक्स कॉमन ले लो, मतलब एक्स कॉमन ले लो बेसिकली, है ना। तो एक्स कॉमन ले लोगे, यहां से एक्स कॉमन पूरे में से, ठीक है, ये पूरा जो न्यूमरेटर है पूरे में से ये कॉमन आ जाएगा। तो बेसिकली अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन प्लस एक्स, यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस एक्स, ये बचेगा, कॉमन ले लो बस, और माइनस वन, और नीचे ये x की पावर थ्री बाई टू, x की पावर थ्री बाई टू मतलब x रूट एक्स, ये चमक गया। तो बस आप यहाँ पे थोड़ा सा मैनिपुलेशन कर लो, इसको सिंप्लीफाई कर लो। तो अब ये रूट एक्स रूट एक्स हो जाएगा कैंसिल, ये रूट एक्स रूट एक्स हो गया कैंसिल, और ये जो बचा हुआ है उसमें आप रैशनलाइज कर सकते हो, है ना। तो रैशनलाइज कर लो बस, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देना under root of one plus x plus one, और यहाँ पे भी आ जाएगा under root of one plus x plus one, चमक गया। तो ये आ गया, रैशनलाइज कर दो। जैसे ही आप रैशनलाइज करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये वन से वन कैंसिल हो जाएगा, ये पूरा x और ये भी x दिख गया ना, तो पूरा कैंसिल हो जाएगा, x और x कितने लोगों को दिख गया, ऊपर x दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, तो a plus b a minus b that is x, this is also x, तो कैंसिल हो गया। x का वैल्यू जीरो पुट कर दो, x का वैल्यू जीरो पुट कर दोगे तो अल्टीमेटली वन बाई टू आ रहा है, तो वन बाई टू आ गया। बस अब तीनों को इक्वेट कर दो, इसका वैल्यू है कितना, p प्लस टू, ठीक है, p प्लस टू, और इसका वैल्यू कितना है, यहाँ पे है q, और इसका वैल्यू है वन बाई टू, तीनों को इक्वेट कर दो। What is the answer, तो Q का वैल्यू वन बाई टू है ना, तो ये तो गलत है और ये वाला भी गलत है। इन दोनों में से आप सॉल्व करके देख लो, P का वैल्यू आएगा minus three by two, so this is the answer. ठीक है, option C is the answer. बस दिख गया, कितने लोगों को दिख गया? डायरेक्टली दिख गया होगा मेरे ख्याल से तो। ठीक है, तो yes this is the answer. तो ये भी काफी सिंपल सा ही क्वेश्चन था। अब और आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट uh, पॉइंट्स जिसको आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो इसको नोट भी कर लेना, इसको समझ भी लेना और इसको ध्यान में रखना है। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तो इसको आप नोट डाउन भी कर लेना, है ना, और इसको ध्यान में रखना है इस पूरे चैप्टर में, पूरे चैप्टर में ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला पॉइंट आप यहाँ पे नोट करो, first point, first point is continuity, है ना, first point is continuity is always talked in the domain of the function. हम continuity की बात फंक्शन uh, के डोमेन में ही करेंगे, फंक्शन के डोमेन के बाहर नहीं करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, है ना, एग्जांपल से समझो, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये वाला फंक्शन है या ये वाला फंक्शन है, है ना, एग्जांपल के लिए यही ले लो, f x equal to one by x, है ना, लेट से ये ये फंक्शन है। अब इस फंक्शन का ग्राफ तो आपको पता ही है, ये वाला फंक्शन है ना, ये फंक्शन है y equal to one by x, तो y equal to one by x का ग्राफ क्या होता है, किसी को याद है? Y equal to one by x का ग्राफ कैसा होता है? Y equal to one by x का ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, ऐसा ग्राफ आएगा ना, this will be the graph of the function. Yes, this is the graph of y equal to one by x. तो ये वाला जो फंक्शन है इसका डोमेन बताओ, what is the domain of this particular function. ये फंक्शन डिफाइंड कब होगा? ये जो फंक्शन है इसका डोमेन आएगा एवरीथिंग एक्सेप्ट जीरो, क्योंकि डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा ना, अगर x का वैल्यू पुट कर दोगे आप जीरो तो डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, तो x इक्वल टू जीरो पे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है, है ना, x इक्वल टू जीरो पे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है। और इसका ग्राफ देख के बताओ कि ये फंक्शन में पेन उठाने की जरूरत कहां पे पड़ेगी, है ना। अगर आपको इस पर्टिकुलर फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ करना है, अगर आपको इस पर्टिकुलर फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ करना है तो कहां पे पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी, x इक्वल टू जीरो पे। बट x इक्वल टू जीरो तो डोमेन में ही नहीं है, तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि this particular function is continuous in its domain? अपने अपने डोमेन में क्या वो कंटिन्यूअस है? अपने डोमेन में ये कंटिन्यूअस है। तो हम हम जब भी continuity या डिसकंटिन्यूटी की बात करेंगे तो उसके रिस्पेक्टिव डोमेन में करेंगे। जो पॉइंट डिफाइंड ही नहीं है, यहाँ पे x इक्वल टू जीरो पे कोई ग्राफ है ही नहीं, x इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है, तो जो चीज डिफाइंड नहीं है वहां पे हम बेसिकली फंक्शन की continuity या डिफरेंशिएबिलिटी की बात नहीं करेंगे, है ना। मैंने आपको एक फेमस एग्जांपल भी दिया था, जैसे अगर आप मुझसे पूछते हो कि सर आपकी जो सेकंड वाइफ है वो कैसी दिखती है, तो है ही नहीं, है ही नहीं तो मैं क्या बताऊंगा अब। <laughs> मतलब जो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती है, जो चीज दुनिया में है ही नहीं, उसके बारे में आप बातें कैसे कर सकते हो, है ना। लो, लोग ऐसी मतलब बातें करते रहते हैं, कहाँ मतलब तरह तरह की बातें करते हैं ना, जो चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती है उसकी भी बातें करते रहते हैं। आजकल ये कोरोना वायरस चल रहा है तो उसकी भी बातें करते रहते हैं कि मतलब वैक्सीन खाओगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, है ना, मैग्नेट हो जाएगा, चिपक जाएगा, पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। तो लोग बातें करते रहते हैं, बट अपने को मैथ्स में ध्यान रखना है कि भाई जो भी फंक्शन है उसके डोमेन में हम बात करेंगे, डोमेन के बाहर हम बात ही नहीं करते। ये जो फंक्शन है ये आर माइनस जीरो में डिफाइन, तो इस अपने पूरे डोमेन में ये फंक्शन कंटिन्यूअस है क्या? This function is continuous in its domain, अपने डोमेन में कंटिन्यूअस है। अब जो पॉइंट डोमेन में है ही नहीं, जहां पे कोई ग्राफ है ही नहीं, जहां पे फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है, वहां पे तुम ये थोड़ी बोलोगे कि फंक्शन, बट फिर भी है ना, फिर भी अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आता है, फिर भी अगर कोई मान लो जबरदस्ती पूछता है आपसे कि नहीं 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 तू बता यार x equal to one by x एक फंक्शन है, उसका x इक्वल टू जीरो पे क्या होगा, अगर जबरदस्ती आपसे कोई पूछेगा तो आप बोल सकते हो कि भाई डिसकंटिन्यूअस है, बट वैसे तो उसको ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। Discontinuous at x equal to zero आप बोल सकते हो, बट जनरली हम मैथ्स में जब भी बातें करेंगे तो अपने अपने डोमेन में हम बातें करेंगे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। सिमिलरली ये वाला जो फंक्शन है, ये वाला जो फंक्शन है, इसका डोमेन क्या आएगा? इसका डोमेन आएगा आर माइनस वन। तो अगेन ये वाला जो फंक्शन है ये भी कंटिन्यूअस है अपने डोमेन में, अपने डोमेन में कंटिन्यूअस होगा। बट फिर भी अगर आपसे कोई जबरदस्ती पूछता है तो आप ये बोल सकते हो कि भाई it is discontinuous at x equal to one, ठीक है। समझ गए होंगे मतलब मेरे ख्याल से। तो हम जब भी बात करेंगे अपनी तरफ से तो हम अपने अपने डोमेन में, जो भी फंक्शन का डोमेन है उसी में हम बात करेंगे, है ना। बट फिर भी ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है जिसमें मेंशनड है कि हाँ भाई आप बताओ x इक्वल टू वन पे, तो ऑब्वियसली ऐसा तो नहीं बोलेंगे कि ये कंटिन्यूअस है, <laughs> है ना। अगर जबरदस्ती कोई पूछेगा तो ऐसा तो नहीं बोलोगे ना कि भाई हाँ ये कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस तो नहीं है, है ना। तो जबरदस्ती होगी तो आप बोल देना कि डिसकंटिन्यूअस है, बट फिर भी हम अपनी तरफ से जो बात करेंगे फंक्शन की वो अपने अपने डोमेन में ही बात करेंगे, ठीक है। I hope this is clear. अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आता है कि आप बताओ कि f x equal to one by x is continuous in its domain, तो ये बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई गलत नहीं है, ठीक है। अगर ऐसा कुछ लिखा हुआ है कि f x equal to one by x is continuous in its domain, तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। Yes it is continuous in its domain, चमक गया ना। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट, ये काफी JEE का फेवरेट है क्योंकि इसमें जनरली मतलब बच्चे इसको मिस कर देते हैं, है ना। और जो आप चीज मिस करोगे वहीं पे JEE वाले क्वेश्चन बनाएंगे ऑब्वियसली, है ना, जो मैक्सिमम बुक्स में भी गिवन नहीं रहता है, जहाँ पे मैक्सिमम बच्चों को कंफ्यूजन होता है, जो चीज़ें मतलब टीचर्स को भी क्लियर नहीं है, वहीं पे JEE वाले क्वेश्चन बनाएंगे और क्या। तो पॉइंट फंक्शन मतलब अगर कोई ऐसा फंक्शन है जो कि पॉइंट फंक्शन है, मतलब उसमें केवल इतना ही ग्राफ है, है ना, this is the graph of the function. मान लो ये पॉइंट ले लो आप x इक्वल टू थ्री पे, इस फंक्शन का वैल्यू है फोर, बट इस पूरे फंक्शन का ग्राफ में केवल एक डॉट है बस, और कुछ है ही नहीं। पूरे फंक्शन का ग्राफ ये है, there is only one dot, और कुछ भी नहीं है। This is the graph of the function. तो इसको हम बोलते हैं पॉइंट फंक्शन। तो क्या पॉइंट फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं? पॉइंट फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं क्या? तो आप बोलोगे yes, point functions are continuous. इसका लॉजिक क्या है? पॉइंट फंक्शन कंटिन्यूअस क्यों होता है? अगर मैं जैसे मान लो ये फंक्शन है, ठीक है, let's say this is the function. ये फंक्शन अगर एग्जाम में आएगा तो कैसे आएगा? ऐसा दे देंगे कि एफ एक्स और एफ एक्स का वैल्यू कितना है? एफ एक्स का वैल्यू है फोर, फंक्शन का वैल्यू है four if x is equal to three and if x is not equal to three, तो वहां पे फंक्शन है नॉट डिफाइंड, ठीक है, मतलब और कहीं पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है। जब x का वैल्यू थ्री है तो फंक्शन का वैल्यू फोर है, मतलब ग्राफ केवल इतना ही है, इतना ही ग्राफ है, इसके आगे कोई ग्राफ नहीं, इसके पीछे भी कोई ग्राफ नहीं, आगे पीछे कोई ग्राफ है ही नहीं। तो इसको हम बोलते हैं पॉइंट फंक्शन। और पॉइंट फंक्शंस आर कंटिन्यूअस. ऐसा क्यों? अगर मैं आपसे पूछूंगा कि भाई at x equal to three आप इसको चेक करो, है ना, तो बेसिक डेफिनेशन क्या होती है? अगर मैं आपसे पूछूं कि एट एक्स इक्वल उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके आप चेक करो कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं, तो बेसिक डेफिनेशन तो यही होती है कि आप एफ ऑफ थ्री प्लस देखोगे, फिर आप एफ ऑफ थ्री माइनस देखोगे और फिर आप एफ ऑफ थ्री देखोगे। अगर तीनों का वैल्यू इक्वल आ गया तो आप बोलोगे कंटिन्यूअस, है ना। बेसिक डेफिनेशन तो यही है, अभी अभी हमने इसको पढ़ा था भाई, बेसिक डेफिनेशन तो यही है, आपको थ्री प्लस निकालो, एफ ऑफ थ्री माइनस निकालो, एफ ऑफ थ्री निकालो, अगर तीनों का वैल्यू सेम आ गया तो हम बोलेंगे कि कंटिन्यूअस है। बट यहां पे अगर आप एफ ऑफ थ्री प्लस निकालने जाओगे तो थ्री प्लस पे कोई ग्राफ है ही नहीं। इनफैक्ट ये जो थ्री प्लस है वो तो डोमेन में ही नहीं है। इस फंक्शन का जो डोमेन है वो केवल क्या है, इस फंक्शन का डोमेन है केवल एक ही पॉइंट है, x equal to three. X equal to three के आगे भी डिफाइंड नहीं है फंक्शन, x equal to three के पीछे भी फंक्शन डिफाइंड नहीं है। तो ये थ्री प्लस और थ्री माइनस पे कोई ग्राफ होगा ही नहीं, ये तो डोमेन में ही नहीं है, और जो डोमेन में नहीं है वहां पे हम बात ही नहीं करेंगे। तो ये दोनों जो चीजें हैं इनको हम इग्नोर करेंगे, इनको हम क्या करेंगे, इग्नोर करेंगे। यहां पे हम फंक्शन में जो फंक्शन का वैल्यू है थ्री प्लस पे और थ्री माइनस पे उसकी बात ही नहीं करेंगे, उसको इग्नोर। इनफैक्ट मैंने आपको ये भी पढ़ा था ना, वन साइडेड लिमिट हमने पढ़ा था। जैसे मैंने आपको लिमिट्स वाले चैप्टर में बताया था कि अगर कोई फंक्शन है y equal to root x, तो y equal to root x का ग्राफ कैसा होता है, ये हमने किया था, आपको याद होगा। y equal to root x का ग्राफ ऐसा होता है। तो इसमें अगर मैं आपसे पूछूंगा कि limit x tending to zero of root x, तो इसका आंसर क्या होगा, क्या ये एग्जिस्ट करती है?
Will it exist और will it not exist? Root x, अब रूट एक्स में जो ग्राफ है वो केवल जीरो के राइट हैंड साइड है, जीरो के लेफ्ट साइड में कोई ग्राफ है ही नहीं। तो अगर आप यहां पे निकालोगे एल एच एल और अगर आप निकालोगे आर एच एल, तो एल एच एल तो होता है एफ ऑफ जीरो माइनस और यहां पे होता है एफ ऑफ जीरो प्लस। अब जीरो माइनस पे तो कोई ग्राफ है ही नहीं ना, इसका जो डोमेन है वो क्या है, रूट एक्स का डोमेन है zero to infinity, zero to infinity is the domain, yes this is the domain of the function. तो जीरो माइनस पे तो फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है ना, और जहां पे फंक्शन डिफाइंड नहीं होता है उसको आप इग्नोर करोगे, ठीक है। तो यहां पे एल एच एल कुछ होगा ही नहीं, एल एच एल जैसा कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, और जो चीज एग्जिस्ट नहीं करती है उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। तो केवल हम निकालेंगे एफ ऑफ जीरो प्लस। तो एफ ऑफ जीरो प्लस आप देख लो, जीरो से थोड़ा ज्यादा वहां पे फंक्शन का वैल्यू कितना आएगा, आप इसमें जीरो पुट कर दो, जीरो से थोड़ा ज्यादा तो अल्टीमेटली ये जीरो ही आ जाएगा। तो क्या ये लिमिट एग्जिस्ट करेगी? हाँ बिल्कुल, हम बोलेंगे कि ये लिमिट एग्जिस्ट करेगी। और इस तरह की जो लिमिट होती है इसको हम बोलते हैं वन साइडेड लिमिट, है ना, this is one sided limit. एक साइड से लिमिट उसकी एग्जिस्ट कर रही है, दूसरी तरफ तो फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, बट यहां पे लिमिट एग्जिस्ट करती है। आप ऐसा नहीं बोलोगे कि limit does not exist, limit exist करती है। सिमिलरली यहां पे भी हम इसकी बात नहीं करेंगे, इसकी बात भी नहीं करेंगे, क्योंकि वहां पे वो जो पर्टिकुलर पॉइंट्स है वो डोमेन में है ही नहीं। हम केवल x इक्वल टू थ्री पे फंक्शन का वैल्यू देखेंगे और वो एग्जिस्ट करता है तो हम बोल देंगे कि फंक्शन इज कंटिन्यूअस। तो जहां जहां पे ग्राफ है वहीं वहीं पे आप चेक करोगे, अगर राइट साइड और लेफ्ट साइड में ग्राफ नहीं है तो वहां पे आप चेक भी नहीं करोगे क्योंकि वो डोमेन में है ही नहीं। और जो चीज डोमेन में नहीं होती है वहां पे हम बेसिकली बात ही नहीं करते, उसके बारे में हम डिस्कस ही नहीं करते, ठीक है। तो पॉइंट फंक्शंस आर कंटिन्यूअस, बिल्कुल अगर कोई भी पॉइंट फंक्शन है इट इज कंटिन्यूअस। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये फंक्शन आ गया है ना, ये वाला जो फंक्शन है f x equal to under root of one minus x, इसका ग्राफ बना सकता है क्या कोई? इसका ग्राफ प्लॉट करना, ये वाला जो फंक्शन है इसका सबसे पहले तो चलो इसका डोमेन निकालो, find out the domain of this function. तो डोमेन कैसे निकालेंगे? डोमेन मतलब ये रूट आपका डिफाइंड होना चाहिए, तो रूट डिफाइंड कब होगा? वन माइनस एक्स का value greater than equal to zero होना चाहिए, और दूसरी कंडीशन बनेगी कि x माइनस वन का वैल्यू भी greater than equal to zero होना चाहिए। तो यहां से आ जाएगा x less than equal to one, यहां से आ जाएगा x greater than equal to one, दोनों का इंटरसेक्शन ले लो, तो इंटरसेक्शन ले लोगे तो क्या आएगा, x का वैल्यू केवल वन आएगा, ये चमका। तो इस फंक्शन का जो डोमेन है ना वो केवल x इक्वल टू वन है।
X equal to one के आगे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है, x इक्वल टू वन के पीछे ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है। तो ये जो फंक्शन है इसका डोमेन, इसके डोमेन में केवल एक ही पॉइंट है, that is x equal to one. और ग्राफ कैसा बनेगा, x इक्वल टू वन पे फंक्शन का वैल्यू कितना आएगा, आप इसमें x इक्वल टू वन पुट कर दो, x इक्वल टू वन पुट करोगे तो ये जीरो और ये भी जीरो, तो y का वैल्यू जीरो आएगा। जब आप x का वैल्यू वन पुट करोगे तो y का वैल्यू जीरो है। So this is the graph of the function, है ना। ये वाला जो फंक्शन है under root of one minus x plus under root of x minus one, इस फंक्शन का ग्राफ एक डॉट है बस केवल, है ना। इस पर्टिकुलर फंक्शन का जो ग्राफ है वो केवल एक डॉट है, इतना सही ग्राफ है बस, खत्म। जहां पे चालू हो गया वहीं पे खत्म हो गया वो <laughs> ठीक है, जहां से चालू वहीं पे खत्म, तो बस एक डॉट है। तो ये पॉइंट फंक्शन है, और अगर ये पॉइंट फंक्शन है तो इट इज कंटिन्यूअस। लेकिन कहाँ पे कंटिन्यूअस, अपने डोमेन में। तो x इक्वल टू वन पे अगर आपसे कोई पूछेगा कि क्या ये कंटिन्यूअस है, तो आप बोलोगे हाँ कंटिन्यूअस है, यस इट इज कंटिन्यूअस, ठीक है। अगर इस फंक्शन के बारे में आपसे कोई पूछेगा कि at x equal to one बताओ, तो आप बोलोगे यस इट इज कंटिन्यूअस। चमक गया, yes it is continuous. Similarly ये जो दूसरा वाला फंक्शन है वो, ये जो दूसरा वाला फंक्शन है वो भी उसका ग्राफ कैसा बनेगा, ये लिखा हुआ ना f x equal to root x और यहाँ पे रूट ऑफ माइनस एक्स, इसका डोमेन आएगा केवल x इक्वल टू जीरो। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। इसका डोमेन क्या आएगा, x का वैल्यू केवल जीरो आएगा, और x का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो y का वैल्यू भी जीरो, तो इसका ग्राफ बनेगा केवल ये, अगेन एक डॉट, है ना। So this is the graph, केवल एक डॉट आएगा, ये y एक्सिस और ये x एक्सिस, चमक गया, तो केवल एक डॉट आएगा। तो अगेन क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है? Yes it is continuous. Point functions are continuous, ठीक है, पॉइंट फंक्शंस कंटिन्यूअस होते हैं। अब अगला पॉइंट देख लो आप, थर्ड पॉइंट। तो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि अगर किसी भी डिसकंटिन्यूअस फंक्शन का इनवर्स निकालोगे तो वो भी डिसकंटिन्यूअस आएगा। जैसे ये वाला फंक्शन है फॉर एग्जांपल, है ना, ये आपको y इक्वल टू एफ एक्स एक फंक्शन का ग्राफ आपको गिवन है, ठीक है, एक फंक्शन है उसका ग्राफ आपको गिवन है। इस पर्टिकुलर फंक्शन का जो इनवर्स होगा वो भी डिसकंटिन्यूअस होगा। अगर ये डिसकंटिन्यूअस है तो इसका इनवर्स भी डिसकंटिन्यूअस होगा। और ये तो सिंपल है ना, अगर आपको किसी भी फंक्शन का इनवर्स निकालना होता है तो आप क्या करोगे, y इक्वल टू एक्स में मिरर इमेज ले लोगे। तो ये y इक्वल टू एक्स में हमने इसका मिरर इमेज ले लिया, तो ये वाला जो फंक्शन है इसका इसका ये तो y इक्वल टू एफ एक्स का ग्राफ है, तो y equal to f inverse x का ग्राफ कैसा बनेगा, तो अगर आपको एफ एक्स का ग्राफ पता है और एफ इनवर्स का ग्राफ प्लॉट करना है तो बेसिकली आप क्या करोगे, आप y इक्वल टू एक्स में मिरर इमेज ले लोगे, तो ये वाला जो पोर्शन है इसका ग्राफ इधर बन जाएगा और ये वाला जो पोर्शन है इस ये ऊपर आ जाएगा ना, तो इसका ग्राफ ये बन जाएगा। तो अगर ये डिसकंटिन्यूअस है तो एफ इनवर्स भी डिसकंटिन्यूअस होगा। अगर कोई फंक्शन है जो डिसकंटिन्यूअस है उसका आप इनवर्स निकालोगे तो वो भी डिसकंटिन्यूअस ही आएगा। अगर इसमें पेन उठाने की जरूरत है तो जब मिरर इमेज करोगे तब भी पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, ठीक है। तो मिरर इमेज लेके आपको डायरेक्टली समझ में आ जाएगा। अब एक लास्ट टॉपिक आज की क्लास का, that is reasons for discontinuity, कि अगर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है तो उसका रीजन क्या है, क्यों डिसकंटिन्यूअस है। तो यहाँ पे बताओ, पहले सबसे पहले तो ये डिस्कस करते हैं कि फंक्शन कंटिन्यूअस कब होता है, है ना। रीजन डिस्कस करने से पहले आप ये बताओ कि फंक्शन कंटिन्यूअस कब होता है। फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होता है जब limit of the function exist करेगी, है ना। मान लो continuous at x equal to a की बात करते हैं, तो फंक्शन कंटिन्यूअस कब होगा, जब limit of the function exist करेगी, फंक्शन भी आपका डिफाइंड होगा और दोनों का वैल्यू फाइनाइट भी होगा। तो आप बताना कि कौन कौन से रीजन से कोई एक फंक्शन डिसकंटिन्यूअस बन सकता है, है ना। कौन सा रीजन होगा कि कोई भी फंक्शन डिसकंटिन्यूअस, तो पहला रीजन तो ये बोल सकते हैं ना हम, पहला रीजन तो ये कि भाई अगर फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट ही ना किया तो, कि लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। अगर कोई फंक्शन है उसकी लिमिट आपने निकाली और वो एग्जिस्ट करती नहीं है, अगर लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट है तो आप क्या बोल दोगे, फंक्शन इज डिसकंटिन्यूअस। अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो पहला रीजन तो ये है। दूसरा रीजन क्या है, दूसरा ये रीजन हो सकता है कि आपने एफ ऑफ ए निकाला, वैल्यू ऑफ द फंक्शन निकाला और value of the function exist ही नहीं करता है, मतलब फंक्शन ही आपका डिफाइंड नहीं है। अगर फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है then also the function will be discontinuous. और तीसरा रीजन ये हो सकता है, तीसरा रीजन ये हो सकता है कि भाई लिमिट आपकी एग्जिस्ट करती है, है ना, लिमिट एग्जिस्ट, फंक्शन भी डिफाइंड है, लेकिन दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है। तो तीन रीजन हो सकते हैं, बस सिंपल आपको चमक गया होगा भाई। अब फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा जब ये भी एग्जिस्ट करेगी, लिमिट एग्जिस्ट करेगी, फंक्शन भी डिफाइंड होना चाहिए, वैल्यू ऑफ द फंक्शन आना चाहिए, एंड देन दोनों का वैल्यू इक्वल भी होना चाहिए, then only the function will be continuous, है ना। फंक्शन कंटिन्यूअस तभी होगा जब लिमिट एग्जिस्ट करेगी, फंक्शन भी डिफाइंड होगा, both of them are equal and finite. तो ये तीन रीजन हो सकते हैं, या तो लिमिट ही डिफाइंड नहीं है, या फंक्शन डिफाइंड नहीं है, या दोनों डिफाइंड है बट दोनों इक्वल नहीं है। तो ये तीन रीजंस मेनली आपके यहाँ पे हो सकते हैं, ठीक है। चलो जैसे एग्जांपल से देखते हैं, मतलब पहला रीजन क्या है, तो पहला रीजन यही है कि आपका लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। तो जैसे फॉर एग्जांपल ये है ना, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स अगर मैं आपसे पूछूंगा एट एक्स इक्वल टू कोई भी इंटीजर ले लो, है ना, एट एनी इंटीजर, एट एनी इंटीजर, किसी भी एक इंटीजर पॉइंट पे ले लो, इसका ग्राफ कैसा होता है बताना, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स का ग्राफ ऐसा होता है, है ना, this will be the graph, इस तरह का ग्राफ आएगा और यहाँ पे इस तरह का ग्राफ आएगा। तो आप ले लो पॉइंट ले लो, कोई भी एक पॉइंट ले लो, let's take x equal to one, ये वाला पॉइंट है x इक्वल टू वन, ये है x इक्वल टू टू, ये है x इक्वल टू थ्री। तो at x equal to one आप चेक करो क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। At x equal to one, at x equal to one, pen उठाने की जरूरत पड़ेगी, yes, at x equal to one function is discontinuous. Discontinuous तो है, लेकिन क्यों, क्यों है ये डिसकंटिन्यूअस? ये डिसकंटिन्यूअस इसीलिए है ना क्योंकि अगर आप यहाँ पे एल एच एल और आर एच एल निकालोगे तो अलग अलग आएगा ना। अगर मैं आपसे पूछूंगा एफ ऑफ वन प्लस और एफ ऑफ वन माइनस, तो दोनों का वैल्यू अलग अलग आएगा। वन प्लस पे कितना वैल्यू, वन से ज्यादा, तो वन से ज्यादा यहाँ पे आप देखोगे तो उसका वैल्यू वन है, और वन से कम, अगर वन से कम है तो उसका वैल्यू जीरो है। तो दोनों का वैल्यू अलग अलग है, और अगर दोनों का वैल्यू अलग अलग है तो लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, है ना। तो ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। अच्छा, value of the function exist करता है क्या? अगर मैं आपसे पूछूंगा एफ ऑफ वन, तो f of one is basically one, तो फंक्शन डिफाइंड है, है ना, फंक्शन आपका डिफाइंड है बट लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। फंक्शन डिफाइंड है उसको कोई दिक्कत नहीं है, बट लिमिट को दिक्कत है ना, तो ये ओवरऑल फंक्शन आपका डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। अच्छा, ये जो दूसरा वाला एग्जाम्पल है इसमें अगर आप लिमिट निकाल, अच्छा पहले तो ये बताओ कि ये फंक्शन कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस है। This function is discontinuous at x equal to one, ये x इक्वल टू वन पे डिसकंटिन्यूअस होगा। क्यों होगा ये डिसकंटिन्यूअस x इक्वल टू वन पे? इसके दो दो रीजन है ना, क्योंकि एक तो फंक्शन ही डिफाइंड नहीं होगा। अगर मैं आपसे पूछूंगा एफ ऑफ वन, तो एफ ऑफ वन आ जाएगा one divided by one minus one zero, तो ये तो नॉट डिफाइंड आ गया ना, क्योंकि ये तो एफ ऑफ वन है और एफ ऑफ वन मतलब x is exactly equal to one, ना ज्यादा ना कम। तो अगर आप इसमें x का वैल्यू एग्जैक्ट वन पुट करोगे तो डिनोमिनेटर आ जाएगा एग्जैक्ट जीरो, और एग्जैक्ट जीरो तो नॉट डिफाइंड, समझ गया ना। तो अल्टीमेटली यहाँ पे फंक्शन डिफाइंड नहीं है, फंक्शन आपका डिफाइंड। अच्छा, लिमिट एग्जिस्ट करेगी क्या? अगर हम लिमिट निकालेंगे x टेंडिंग टू वन और x upon one minus x, तो क्या लिमिट एग्जिस्ट करेगी? लिमिट विल एग्जिस्ट और नॉट? ये वाली लिमिट निकालना एक बार, ये लिमिट एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी, इसका आंसर बता सकते हो। This particular limit will exist और नॉट?
ये जो लिमिट है यहाँ पे बेसिकली आप चेक करो ना, x का वैल्यू आप पुट कर सकते हो वन प्लस एच, x का वैल्यू पुट कर दो, ये बन जाएगा limit h tending to zero, ऊपर आ जाएगा वन प्लस एच और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा माइनस एच। तो अल्टीमेटली ये तो ऐसा बन गया ना माइनस वन बाई एच और प्लस वन। तो क्या लिमिट एग्जिस्ट करेगी? H का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो h का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये तो माइनस इन्फिनिटी आ रहा है ना, तो लिमिट भी नॉट एग्जिस्ट है ना, ये यहाँ पर लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती है। तो ये वाला फंक्शन डिसकंटिन्यूअस क्यों है? ये डिसकंटिन्यूअस इसलिए है क्योंकि यहाँ पे फंक्शन भी डिफाइंड नहीं है और लिमिट भी डज नॉट एग्जिस्ट, लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं करती है, फंक्शन भी डिफाइंड नहीं है, तो मतलब यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, है ना। इस वाले फंक्शन में फंक्शन डिफाइंड है बट लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। तो अलग अलग रीजंस यहाँ पे हो सकते हैं, ठीक है, चमक गया होगा। चलो एक और एग्जांपल करते हैं। सेकेंड रीजन क्या हो सकता है? दूसरा यहाँ पे रीजन ये हो सकता है कि आपका जो लिमिट लिमिट है वो एग्जिस्ट करता है but function is not defined. नहीं सॉरी, लिमिट एग्जिस्ट करता है but it is not equal to f of a, है ना, मतलब लिमिट एग्जिस्ट करेगा, फंक्शन भी आपका डिफाइंड है बट वो आपस में इक्वल नहीं है। जैसे उसका एग्जांपल ये वाला एक, आप इसको ट्राई करो, ये एग्जांपल ट्राई करो, <clears throat> ठीक है। तो ये वाला जो एग्जाम्पल है इसमें आप लिमिट निकालना, यहाँ पे आप लिमिट निकालो क्योंकि फंक्शन का वैल्यू तो डिफाइंड है एफ ऑफ वन, तो एफ ऑफ वन कितना है, पाई बाई टू है। अब लिमिट निकालो, limit x tending to one of this particular function one minus x और tan of pi x by two, तो ये लिमिट निकालना, क्या ये भी equal to pi by two आएगा, है ना। ये लिमिट निकालो, फंक्शन का वैल्यू तो आपको गिवन है directly pi by two, limit का वैल्यू भी क्या पाई बाई टू आएगा, चेक करो कि whether this function is continuous और नॉट, है ना, एक बार चेक करके बताना फटाफट। ये कौन सा फॉर्म है, है ना, ये कौन सा फॉर्म है, एक बार फटाफट करके बताना, ठीक है। यस, अच्छा जीरो <clears throat> जीरो आ रहा है क्या, जीरो कैसे आ गया, कौन सा फॉर्म है ये, x का वैल्यू वन पुट कर दो ना। अरे देखो यहाँ पे निकाल के दिखाता हूं मैं आपको, limit x tending to one और वन माइनस एक्स और यहाँ पे है tan pi x by two, तो x का वैल्यू वन पुट करोगे तो ये तो जीरो, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई और ये बन जाएगा इन्फिनिटी, तो जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म है ये, है ना, this is zero into infinity form. और अगर जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म होता है तो उसका मेथड होता है कि आप इसको जीरो बाई जीरो में कन्वर्ट करो। तो जीरो बाई जीरो में कन्वर्ट कैसे करेंगे, जीरो बाई जीरो में कन्वर्ट करने के लिए इसको नीचे भेज देना और क्या, वन माइनस एक्स, और ये नीचे बन जाएगा cot pi x by two. अब ये कौन सा फॉर्म है, अब इसमें x का वैल्यू वन पुट करो, तो x का वैल्यू वन पुट करोगे तो ये जीरो और cot pi by two, cot pi by two भी जीरो, तो आ गया जीरो बाई जीरो फॉर्म। और अगर जीरो बाई जीरो फॉर्म आ गया तो आप इसमें डिफरेंशिएट कर दो, तो limit x tending to one और इसका डिफरेंशिएशन माइनस वन और इसका differentiation minus cosec square pi x by two into pi by two, ठीक है, ये आ जाएगा। अब ये माइनस वन माइनस वन तो कैंसिल हो गया, अल्टीमेटली x का वैल्यू वन पुट कर दो, तो x का वैल्यू वन पुट करोगे तो फाइनली ये तो वन बन जाएगा, टू बाई पाई आ रहा है, ठीक है। So we are getting two by pi और इधर लिखा हुआ है पाई बाई टू, तो दोनों इक्वल नहीं है, समझ गया ना। तो यहाँ पे फंक्शन डिफाइंड है क्या, फंक्शन डिफाइंड है, बिल्कुल डिफाइंड है, फंक्शन डिफाइंड है, लिमिट भी एग्जिस्ट करती है, लेकिन दोनों आपस में इक्वल नहीं है। लिमिट एग्जिस्ट करती है, देखो लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट को कोई दिक्कत नहीं है, है ना, फंक्शन भी डिफाइंड है बट आपस में इक्वल नहीं है। So that is the reason for discontinuity, है ना। फंक्शन लिमिट एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी डिफाइंड है, but they are not equal, आपस में वो इक्वल और फाइनाइट भी होना चाहिए, समझ गया ना। तो ये लिमिट अगर आपको निकालना आता है तो बेसिकली ये सारी चीजें बहुत ही चिंदी है, ठीक है। और तीसरा रीजन है कि फंक्शन आपका डिफाइंड ही नहीं है। जैसे ये, इसमें अगर मैं आपसे पूछूंगा एफ ऑफ वन, तो एफ ऑफ वन ये वही वाला एग्जाम्पल है ना, वन बाई जीरो तो नॉट डिफाइंड। तो यहाँ पे at x equal to one ये वाला जो फंक्शन होगा वो डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। ये चमक गया, ये वाला function at x equal to one it will be discontinuous. और डिसकंटिन्यूअस क्यों होगा, उसका रीजन यही है कि फंक्शन डिफाइंड नहीं है। और हमने देखा था इसी वाले फंक्शन में हमने देखा था ना x divided by x minus one, तो इसमें फंक्शन भी डिफाइंड नहीं है और लिमिट भी डिफाइंड नहीं है, दोनों ही यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करते, तो it will be discontinuous obviously, ठीक है। चलो अब इसमें और भी क्वेश्चंस करेंगे, है ना। यहाँ पे भी आप बेसिकली एक और क्वेश्चन चलो ट्राई कर लेते हैं ना, ये ग्राफिकल क्वेश्चन है तो ये मेरे ख्याल से आपको फटाक से समझ में आ जाएगा। इसमें आप पहले तो ये बताओ कि कौन कौन से पॉइंट्स पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट्स पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, तो कहाँ कहाँ पे पेन उठाना पड़ेगा, ग्राफ को देख के बताओ। एक तो अपने को पेन उठाना पड़ेगा at x equal to one, है ना, x इक्वल टू वन पे पेन उठाना पड़ेगा। इधर भी बीच में सर्कल है, अगर बीच में सर्कल है तो यहाँ पे भी डिसकंटिन्यूअस होगा, है ना। थ्री पे भी यहाँ पे डॉट है तो थ्री पे भी डिसकंटिन्यूअस होगा। फोर पे पेन उठाने की जरूरत नहीं है, फोर पे देखो ऐसा फिर ऐसा, तो फोर पे पेन उठाने की जरूरत नहीं है, फोर पे कंटिन्यूअस है, फाइव पे डिसकंटिन्यूअस है, तो ये सारे पॉइंट्स आएंगे जहां पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। ये तो आपको डायरेक्टली दिख रहा है, आपको ग्राफ देख के समझ में आ गया कि हाँ भाई यहाँ यहाँ पे पेन उठाने की जरूरत है, ठीक है। बाकी मैथमेटिकली आप कैसे प्रूव करोगे, जैसे मुझे at x equal to one मुझे प्रूव करना है, कोई भी एक पॉइंट पे मैं आपको करके दिखा देता हूं। तो at x equal to one अगर मैं आपसे पूछूंगा f of one minus, f of one plus और एफ ऑफ वन, तो तीनों का वैल्यू सेम आएगा क्या? तीनों का वैल्यू सेम नहीं आएगा। यहाँ पे देखो वन माइनस, तो वन से थोड़ा कम है ना, वन से थोड़ा कम, तो वहां पे जो फंक्शन का वैल्यू है वो कितना है, अप्रोक्सीमेटली जीरो। और वन प्लस पे वन से थोड़ा ज्यादा, वन से थोड़ा ज्यादा, तो वहां पे जो फंक्शन का वैल्यू है वो वन है। और एफ ऑफ वन कितना है, तो यहाँ पे सर्कल है, यहाँ पे डॉट है, तो f of one is actually equal to one. तो देखो ये है, तो यहाँ पे लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट है ना, चमक गया होगा। Since limit does not exist, since limit does not exist, तो हम बेसिकली बोलेंगे कि भाई ये जो फंक्शन है वो डिसकंटिन्यूअस है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, है ना। तो एक एक पॉइंट पे आप केवल देख के बता सकते हो कि अगर पेन उठाने की जरूरत है तो डिसकंटिन्यूअस होगा, सिंपल सी बात है। और मैथमेटिकली उसी बात को आप प्रूव भी कर सकते हो, बट एग्जाम में शायद वो ये भी पूछ सकते हैं कि रीजन क्या है। डिसकंटिन्यूअस तो है, हमें भी पता है, तुम्हें भी पता है, <laughs> ठीक है, सबको पता है, दुनिया भर में सबको पता है कि भाई ये डिसकंटिन्यूअस है, लेकिन डिसकंटिन्यूअस क्यों है, उसका रीजन क्या है, तो ये भी एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। What is the reason for discontinuity, तो वहां पे आपको लिखना पड़ेगा कि since limit does not exist that's why the function is discontinuous. समझ गया? यहाँ पे आपसे ये भी पूछ सकता है कि what is the reason for discontinuity. जैसे इस वाले पॉइंट पे बताओ what is the reason for discontinuity, x equal to three पे, at x equal to three, अब सबको पता है ना, तुम्हें भी पता है, मुझे भी पता है, दुनिया में सबको पता है कि डिसकंटिन्यूअस है क्योंकि पेन उठाना पड़ेगा, बट रीजन क्या है? तो रीजन ये है कि यहाँ पे फंक्शन डिफाइंड है, लिमिट भी एग्जिस्ट करेगी। आप देख लो ना, थ्री प्लस और थ्री माइनस पे देखोगे तो लिमिट एग्जिस्ट करेगी, तो यहाँ पे लिमिट है ना, यहाँ पे जो लिमिट का वैल्यू आएगा इट विल एग्जिस्ट. यहाँ पे जो फंक्शन होगा एफ ऑफ थ्री वो भी आपका डिफाइंड होगा, लेकिन दोनों का वैल्यू इक्वल नहीं होगा ना, they will be not equal. ये समझ में आ गया, क्योंकि इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू टू है, लिमिट का वैल्यू टू आएगा, ये जो लिमिट है इसका वैल्यू टू आएगा और फंक्शन का वैल्यू थ्री आएगा, ठीक है। तो लिमिट यहाँ पे एग्जिस्ट करती है, फंक्शन भी डिफाइंड है, लेकिन लेकिन दोनों आपस में इक्वल नहीं है। इस पर्टिकुलर पॉइंट पे रीजन क्या है, x इक्वल टू टू पे, x इक्वल टू टू पे तो फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, है ना। अगर मैं आपसे पूछूंगा एफ ऑफ टू, तो यहाँ पे तो सर्कल है और ऊपर कहीं पे भी डॉट नहीं है, है ना, कहीं पे भी डॉट नहीं है, तो मतलब f of two is not defined, तो फंक्शन डिफाइंड नहीं है।
और सिंस फंक्शन डिफाइंड नहीं है तो this particular function will be discontinuous. अच्छा, x इक्वल टू 2 पे लिमिट एग्जिस्ट करेगी। X इक्वल टू 2 पे अगर आप लिमिट की बात करो तो इट विल एग्जिस्ट, क्योंकि 2 प्लस पे देख लो आप और 2 माइनस पे भी देख लो, दोनों पे देख लोगे तो उसका वैल्यू जो है वो अप्रोक्सीमेटली 1 ही है। तो limit will exist but function defined नहीं है, समझ गया ना। और ये, ये वाले पॉइंट पे 5 है, तो 5 वाले पॉइंट पे तो कुछ भी नहीं है, ना तो फंक्शन डिफाइंड है ना तो लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। X इक्वल टू 5 पे फंक्शन डिफाइंड है क्या? नहीं, और लिमिट वो भी एग्जिस्ट नहीं करती है, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, समझ गए ना। तो मतलब आपको ये भी पता है कि फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है और आपको ये भी पता है कि उसका रीजन क्या है, what is the reason for discontinuity, ठीक है, यस। और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, कुछ पॉइंट्स है जिसको आप नोट कर लो। तो ये पहला वाला जो पॉइंट है ये तो काफी इंपॉर्टेंट है कि every polynomial function is continuous. जितने भी पॉलिनोमियल, जैसे y इक्वल टू एक्स का ग्राफ क्या होता है, कोई भी polynomial function will always be continuous. y equal to x का ग्राफ तो स्ट्रेट लाइन, अगर आप क्वाड्रेटिक की बात करोगे तो पैराबोला, क्यूबिक की बात करोगे तो ऐसा ग्राफ होता है, डिग्री 4 है तो फिर डिग्री 4 का ऐसा ग्राफ होता है। तो जितने भी पॉलिनोमियल्स होते हैं, all polynomials are always continuous, है ना। पहला वाला पॉइंट आपको समझ में आ गया, all polynomials are definitely continuous. दूसरा क्या है कि every rational function, rational function मतलब ये p बाई क्यू वाला है ना, लेट से ये वाला एग्जांपल हमने देखा था ना, तो ये कैसा फंक्शन है? रैशनल फंक्शन मतलब जिसमें न्यूमरेटर भी है और डिनोमिनेटर भी है, समझ गए ना, p बाई क्यू फॉर्म। तो इस तरह के जो फंक्शन होते हैं जिसमें न्यूमरेटर भी होता है डिनोमिनेटर भी होता है, तो इस तरह के फंक्शन भी कंटिन्यूअस होंगे, लेकिन ये वहीं पे कंटिन्यूअस हो गए where denominator is different from zero. मतलब denominator is different from zero का क्या मतलब? मतलब डिनोमिनेटर नॉन जीरो। तो ये वाला जो फंक्शन है ये कंटिन्यूअस कहां पे होगा? ये कंटिन्यूअस होगा x element of R, everywhere it will be continuous except one. One के अलावा ये फंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। तो ये जितने भी रैशनल फंक्शंस होते हैं, रैशनल फंक्शंस वहीं पे डिसकंटिन्यूअस होंगे जहां पे उसका डिनोमिनेटर जीरो होगा, समझ गया ना। जैसे अगर मैं आपको ये वाला दे दूं, लेट्स से फॉर एग्जांपल हमारे पास एक फंक्शन है जो कि है x square divided by x, ये फंक्शन है, तो ये फंक्शन कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस है बताओ? ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस कहाँ पे होगा? X इक्वल टू जीरो पे। जहां पे भी डिनोमिनेटर जीरो होगा ना, वहीं पे फंक्शन डिसकंटिन्यूअस होगा, सिंपल सी बात है। लेट से हमारे पास ये है, लेट से कुछ भी लिखा हुआ है, मतलब न्यूमरेटर में आप कुछ भी लिख सकते हो, x square plus two x plus five और नीचे लिखा हुआ है एक्स माइनस थ्री, तो ये फंक्शन है।
ये फंक्शन कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस होगा? ये फंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस होगा, it will be continuous everywhere except three, और थ्री तो उसके डोमेन में भी नहीं है, है ना। x equal to zero domain में नहीं है, x equal to three domain में नहीं है। तो हम इसमें ऐसा भी बोल सकते हैं, यू कैन ऑल्सो टेल कि this function is continuous everywhere for all x element of domain. अपने डोमेन में वो कंटिन्यूअस है। ये चमक गया, it is continuous everywhere in its domain. ये वाला फंक्शन भी कंटिन्यूअस है एवरीवेयर इन इट्स डोमेन, अपने अपने डोमेन में ये सब कंटिन्यूअस है। लेकिन डिसकंटिन्यूअस कहां पे है? तो जहां पे denominator is different from zero, denominator is not equal to zero. बाकी log function, exponential function, trigonometric function, modulus function, inverse trigonometry वाले फंक्शन, ये जितने भी फंक्शन होते हैं all of them are continuous in their respective domain. ये वाला पॉइंट भी समझ में आ गया? यस, ये inverse trigonometric function, logarithmic function, सबका ग्राफ आपको पता है। और किसी का भी ग्राफ बनाने के लिए आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी क्या? जैसे फॉर एग्जांपल लॉग एक्स, तो लॉग एक्स का ग्राफ ये, इसका ग्राफ हम ड्रॉ कर सकते हैं विदाउट लिफ्टिंग पेन, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे let's say e raise to x, तो ई रेज टू एक्स का ग्राफ ये होता है, this is the graph of e raise to x, है ना, this is the graph of y equal to l n x. तो इन सब का ग्राफ हम प्लॉट कर सकते हैं without lifting pen. Logarithmic functions, exponential functions, even trigonometric functions, है ना, दे आर आल्सो कंटिन्यूअस. जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आप बोलोगे जैसे for example let's say tan x, तो क्या tan x continuous function है? क्योंकि tan x में तो पेन उठाना पड़ेगा ना। tan x का ग्राफ ये होता है, फिर यहाँ पे डिफाइंड नहीं होता है। बट अगेन हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि इट इज कंटिन्यूअस लेकिन इन देयर रिस्पेक्टिव डोमेन. तो ये tan x का ग्राफ भी कंटिन्यूअस है, लेकिन कहां पे? इन इट्स डोमेन, अपने अपने डोमेन में वो कंटिन्यूअस है, है ना। तो ये लास्ट वाला पॉइंट यही कहना चाहता है, लास्ट वाला पॉइंट यही कहना चाहता है कि ये सारे फंक्शन कंटिन्यूअस होते हैं लेकिन अपने रिस्पेक्टिव डोमेन में, अपने अपने डोमेन में इट विल बी कंटिन्यूअस. समझ गए ना? तो यही लिखा हुआ है कि all this functions are continuous in their respective domains. समझ गया? यस। चलो तो आई थिंक एक लास्ट क्वेश्चन है, इसको आप होमवर्क में ट्राई कर लेना फिर, है ना। एंड बाकी हम और भी क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करेंगे, है ना। तो मतलब पूरा चैप्टर हम बिल्कुल कवर करेंगे टिल JEE advance लेवल, है ना। अभी तो बस स्टार्टिंग है, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे सारे लेक्चर्स देख लेना, है ना। अभी से अगर आपने अभी से फॉलो करना स्टार्ट किया तो आप एक रेगुलर टाइम टेबल बना लो। continuity में सारे क्वेश्चंस हम करेंगे, एंड में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। Everything will be covered on YouTube, बिल्कुल भी टेंशन मत लो, है ना, सब कुछ कवर करने वाले हैं। एंड डेफिनेटली मतलब यहाँ पे जो प्रैक्टिस सेशंस होते हैं उसके लिए आप स्पेशल क्लासेस में आना स्टार्ट कर दो, तो वहाँ पे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे यूट्यूब का जो टाइम टेबल है उसको आप नोट कर सकते हो, है ना। So this is the time table that we are following on YouTube and यहाँ पे डेफिनेटली आपको अगर आपके पुराने लेक्चर्स मिस हो गए तो आपको यहाँ पे notes और सारे लेक्चर्स एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे, तो आपको इधर उधर जाके इसको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप directly live daily dot me slash JEE अपने ब्राउजर में टाइप कर सकते हो एंड यहाँ पे आपको सारे notes, लेक्चर्स सब कुछ आपको मिल जाएगा, है ना, और स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में मिल जाएगा, तो आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। jee main और jee advanced लेवल के लिए पूरा कंटेंट ऑलरेडी है, बस आप अपनी तरफ से थोड़ा मेहनत करो, थोड़ा कंसिस्टेंट हो जाओ and I can guarantee you कि यार कोई भी मतलब एडवांस है, एडवांस क्वेश्चन भी आ गया ना तो भी आपसे हो जाएगा। इनफैक्ट मैंने लिमिट्स में तो आपको बोला था कि आपको क्वेश्चन ढूंढ ढूंढ के करना है, और वही चीज़ continuity के लिए भी एप्लीकेबल है, क्योंकि लिमिट्स, continuity, डिफरेंशिएबिलिटी एक ही चैप्टर है, कोई अलग अलग चैप्टर तो है नहीं। तो ये उसी का सेकेंड पार्ट समझ लो आप, लिमिट्स के बाद continuity और continuity के बाद डिफरेंशिएबिलिटी, है ना, तीनों के तीनों लिंक्ड है। और ये तीनों चैप्टर फिर आगे कैलकुलस में भी काम आएंगे। तो जब हम एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स पढ़ेंगे, है ना, तो ऐसा नहीं कि आप मतलब चलो लिमिट्स छोड़ दो तो continuity भी छोड़ दिया, डिफरेंशिएबिलिटी भी छोड़ दिया, तो फिर एओडी भी छोड़ दो <laughs> अगला चैप्टर आएगा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, उसको भी छोड़ देना, और डेरिवेटिव्स छोड़ दिया तो इंटीग्रेशन भी छोड़ देना, और ये सब छोड़ दोगे तो वन थर्ड पेपर आपका JEE का गया <laughs> ठीक है, क्योंकि वन थर्ड पेपर पूरा कैलकुलस ही आता है। तो ये चैप्टर्स आपको अच्छे से करने पड़ेंगे, है ना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है and it is part of calculus also. तो कैलकुलस आप, मैं चाहता हूँ अगर किसी का मान लो इलेवेंथ के पाप भी है, मतलब इलेवेंथ में अच्छे से पढ़ाई नहीं करी थी, इलेवेंथ में कुछ ना कुछ इधर उधर हो गया था, तो आप अभी कवर अप कर सकते हो। अगर मैं आपको बता रहा हूँ ना, देखो ट्वेल्थ का जो वेटेज होता है वो IIT JEE में होता है fifty five percent, fifty five percent paper जो आएगा वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से आएगा, और केवल ट्वेल्थ अगर आपने अच्छे से कर लिया ना तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि आपको JEE में सिलेक्ट होने के, सिलेक्ट होने के लिए चाहिए अप्रॉक्सीमेटली thirty five to forty percent आपको चाहिए। अगर आपका फोर्टी परसेंट भी आ जाता है तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, समझ रहे हो। तो अगर केवल आपका ट्वेल्थ स्ट्रांग है, इलेवेंथ में मान लो आपको कुछ नहीं आता, कोनिक सेक्शन नहीं आता, ट्रिग्नोमेट्री नहीं आता, बाइनोमियल पीएनसी नहीं आता है, कुछ नहीं आता है, केवल ट्वेल्थ आता है, है ना, तो भी आपका सिलेक्शन JEE में हो सकता है। बट ट्वेल्थ अच्छे से आना चाहिए, ट्वेल्थ के सारे क्वेश्चन हो जाने चाहिए, ठीक है। तो उस लेवल पे आप यहाँ पे प्रिपेयर कर लेना एंड डेफिनेटली स्पेशल क्लासेस को भी आप अटेंड कर सकते हो, उसको अनलॉक कर सकते हो by using the code NVLIVE, ठीक है। तो स्पेशल क्लासेस में आना स्टार्ट कर देना, प्रैक्टिस सेशंस हम यहाँ पे बहुत सारे कंडक्ट करते रहते हैं। बाकी अगर कोई भी Unacademy subscription पे आना चाहता है तो यहाँ पे multiple batches are going to start, तो डेफिनेटली यहाँ पे इलेवेंथ का बैच भी है, ट्वेल्थ का बैच भी है, ये जितने भी बैचेस है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आप किसी भी एक बैच को सब्सक्राइब नहीं करोगे, है ना। सिंगल बैच नहीं है, multiple batches are there, multiple teachers are there, आप मल्टीपल टीचर्स को भी फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एंड प्लस आपका एक रेगुलर टाइम टेबल बन जाएगा, है ना, रेगुलर आपका टाइम टेबल बनेगा, आपको होमवर्क्स मिलेंगे, डीपीपीज होगी, है ना, एक आपका स्ट्रक्चर्ड, अ, करिकुलम बनेगा, उसको फॉलो करोगे साल भर कंसिस्टेंसी के साथ करोगे तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो भी बच्चा Unacademy subscription पे आना चाहता है, सबसे पहले आपको Unacademy's learning app इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे प्लस पे जाना है, IIT JEE अपना गोल सिलेक्ट कर लो एंड देन यहाँ पे आप NVLIVE code एंटर कर सकते हो। तो जैसे ही आप NVLIVE code एंटर करोगे आपको यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो जितने भी नाइन टेंथ इलेवेंथ वाले बच्चे हैं वो यहाँ पे दो साल का ले सकते हैं सब्सक्रिप्शन, और जो ट्वेल्थ और ड्रॉपर है उनके लिए ये जो एक साल वाला है दैट इज द बेस्ट। अभी हमारा वेक्टर और थ्री डी भी चल रहा है, है ना, तो आपका यहाँ पे वेक्टर थ्री डी प्लस से कवर हो जाएगा। तो I think it will be an additional benefit कि आपका सिलेबस भी जल्दी खत्म हो रहा है। तो डेफिनेटली आप यहाँ पे NVLIVE और you can use the code NV10, you will get maximum possible discount, ठीक है। चलो, एंड अगर कोई भी यहाँ पे ICONIC subscription परचेस करता है तो ICONIC is basically the super set of plus. ICONIC में आपको एक Personal Coach असाइन किया जाता है, आपको वन ऑन वन गाइडेंस मिलेगा, टेस्ट का एनालिसिस होता है, Expert Guidelines आपको मिलेगी, वर्कशॉप्स होते हैं, अ, उसमें आपको एक्सक्लूसिव एंट्री मिलेगी, स्टडी मटेरियल, स्पेशलाइज्ड notes, अ, अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो आपको एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के सेट्स भी आपको दिए जाएंगे, एंड प्लस Study Planner भी है, बाई वीकली आपको रिव्यूज भी मिलेंगे। तो ये सारी चीजें आपको एक्स्ट्रा मिलती है इन ICONIC subscription, ठीक है। तो ICONIC subscription is basically the super set of plus, जिसमें आपको और भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा Unacademy Combat अभी संडे को है, ठीक है, इस संडे को सुबह ग्यारह बजे, तो ये एक फ्री टेस्ट सीरीज है, इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, सभी बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अ, NVLIVE कोड से आप उसको अनलॉक कर सकते हो, इट इज कंप्लीटली फ्री, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली क्लास में। अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो डेफिनेटली इसको शेयर कर देना with the hashtag of JEE live daily, and आप मुझे टैग भी कर देना एट द रेट वोरा वन थ्री वन जीरो पे, ठीक है। ओके देन, चलो एंड करते हैं, bye bye and take care, ठीक है।